हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का पार्ट वन, जिसमें हम electric charges and electric fields के बारे में बात करेंगे और रिड्यूस सिलेबस से बात करेंगे। जो सिलेबस रिड्यूस हो गया है, जितना सिलेबस रिड्यूस हुआ है उसकी हम चर्चा करेंगे, ठीक है। और वही हम पढ़ने वाले हैं आज के वीडियो में। आज पूरे पूरी क्लास के अंदर हम जितना इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का part, electric charges and electric field वाले चैप्टर नंबर वन एज पर एनसीईआरटी अगर हम बोले इसमें आता है, तो पूरा का पूरा हम आज इस एक वीडियो में देखने वाले हैं। तो अगर आप इस एक वीडियो को भी आज पूरा देख लेते हो ना, तो आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स तो पूरा कंप्लीट हो जाएगा, मतलब पार्ट, ठीक है, चैप्टर वन पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इसमें जितने भी कंसेप्ट कवर हो सकते हैं वो मैं आपको बता दूंगा आज के वीडियो में। तो आपका पूरा का पूरा काम इस ड्यूरेशन में, इस वीडियो में, इस लेक्चर में हो जाने वाला है, ठीक है। एक बहुत ही फनी सी बात लेकिन मेरे मुझे पता चली है कि जो डिलीटेड पोर्शन है हमारा, उसके अंदर electric charges and electric field और यूनि, अपने यूनिफॉर्मली चार्ज शेल के बारे में बात करिए, उसके Electric Field के बारे में बात करिए। इसे अगर देखो आप तो electric charges and electric field जो पोर्शन है, अगर मैं आपको electric charge के बारे में नहीं बताऊं, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ाना चाहता हूं और electric charge के बारे में ना बताऊं तो कैसे पढ़ सकते हैं भाई उसको आप? मैं बता ही नहीं पाऊंगा, आप समझा ही नहीं पाऊंगा, आप खुद नहीं समझ पाओगे। जब मैं आपको बताऊंगा नहीं चार्ज क्या है तो आप चार्ज के बारे में पढ़ कैसे लोगे? Electric Field के बारे में आपको नहीं बताऊंगा तो मैं आपको गॉस लॉ कैसे समझाऊंगा, ठीक है। ये ऐसी चीजें हैं, ये ऐसी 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 बातें हैं। तो मतलब जिसने पोर्शन को डिलीट किया है, मुझे लगता है ऐसे किसी को एक पेपर दे दिया, ऐसे पोर्शन लिखा हुआ था कि भाई इसके अंदर से कुछ भी काट दो, के फर्स्ट क्लास के बच्चे को पकड़ा दिया होगा, इसके अंदर से कुछ कुछ काट दो, उसने काट के दे दिया हो तो हमें पता चल गया, ठीक है। उस हिसाब से उन्होंने पोर्शन भी बना दिया। लेकिन एक अजीब सी बात है कि अगर मैं आपको अगर नहीं पता बताता हूँ चार्ज क्या है तो मैं कैसे पढ़ा सकता हूँ आपको। तो हम उस चीज़ों को छोड़ते हैं, हम मैं बिल्कुल बेसिक से जो भी चीज़ें ज़रूरी हैं आपको समझने के लिए बताता हुआ चलूँगा। ध्यान में रखूंगा डिलीटेड पोर्शन को जितना आपको ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर उसमें कुछ ऐसा हुआ कि मुझे आपको बताना बहुत ज़रूरी है जिसकी वजह से मैं दूसरा कंसेप्ट आपको नहीं बता पाऊंगा, तो वो फिर मेरे लिए बताना बहुत ज़रूरी हो जाएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का पार्ट वन। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स हम पढ़ते हैं जब, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वो साइंस है, वो चीज़ है, वो स्टडी है जिसमें हम चार्ज के बारे में पढ़ते हैं, चार्ज के बारे में बात करते हैं। जब चार्ज रुका हुआ होता है, स्टॉप्ड होता है, रेस्ट पोजीशन पर होता है, तो रेस्ट पोजीशन पर जब चार्ज है उस समय हम उसकी बात कर रहे हैं, तो उसकी स्टडी को इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कहा जाता है, ठीक है। तो आप लिख सकते हो इस चीज को। अच्छा, चार्ज मैंने बोला तो चार्ज जब वर्ड यूज किया तो चार्ज का मतलब क्या है? चार्ज का मतलब बिल्कुल समझना हमें पड़ेगा। तो चार्ज क्या है? चार्ज समझने के लिए हम समझते हैं मास क्या है, मास क्या चीज होती है। तो मैटर के, मैटर जो होता है, मैटर की एक प्रॉपर्टी होती है जिसको हम मास कहते हैं। उस प्रॉपर्टी की वजह से वो कुछ इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। तो मास की वजह से कौन से इफेक्ट प्रोड्यूस हो रहे हैं? मास की वजह से जो इफेक्ट प्रोड्यूस हो रहे हैं वो कौन सा है? वो ग्रेविटेशनल पुल हो गया आपका, ग्रेविटी हो गया, एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही हैं चीजें, ठीक है, ग्रेविटी की वजह से। ये इफेक्ट कहां से आ रहा है? ये इफेक्ट आ रहा है मास की वजह से, जो कि मैटर की एक प्रॉपर्टी है, ठीक है। उसी तरह मैटर की एक दूसरी भी प्रॉपर्टी है जिसको हम कहते हैं चार्ज।
ठीक है, तो चार्ज क्या हो गया? It is that additional property of matter by the virtue of which it can attract और रिपेल अनदर बॉडी। ठीक है, इसकी वजह से, इस, इस प्रॉपर्टी की वजह से, मैटर की इस प्रॉपर्टी की वजह से कोई बॉडी अपने, अ, अपने, अ, कोई, कोई बॉडी किसी दूसरी बॉडी को या तो अट्रैक्ट कर सकती है या रिपेल कर सकती है। इस प्रॉपर्टी को कहते हैं हम चार्ज। क्या कहते हैं? चार्ज। तो चार्ज की डेफिनेशन आप लिखें, अ, additional property of matter by the virtue of which it can attract or repel another body। ठीक है, सिंपल सिंपल सी डेफिनेशन की हमने बात करी। ठीक है, अभी तक मैंने बोर्ड पर कुछ नहीं लिखा है क्योंकि सिर्फ छोटी छोटी चीजें हैं जो आप, अब मैंने जो जैसा मैंने डिक्टेट किया वैसा वैसा का वैसा आप उसको नोट डाउन कर सकते हो। अब समझाने वाली बातों पर आते हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज से हम बेसिकली स्टार्ट करने वाले हैं। तो प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज क्या क्या है, चार्ज की क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं ये हम देखते हैं। चार्ज के बारे में छोटी छोटी मोटी मोटी सारी बातें हम कर लेते हैं। ठीक है, तो प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज पर हम बात कर लेते हैं। पहली प्रॉपर्टी, दूसरी प्रॉपर्टी, तीसरी प्रॉपर्टी करके हम चल, कर, चलते जाएंगे चार्ज की प्रॉपर्टीज पर। पहली प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी नहीं है बेसिकली ये, तो पहले एक पॉइंट मैं आपको लिखवाना चाहता हूं कि जो जो चीजें हैं इसके अंदर कवर हो जाए कैरेक्टरिस्टिक है प्रॉपर्टी में। It is a scalar quantity, या सबसे पहले लिख लेते हैं हम unit of charge is, unit of charge is coulomb. ठीक है, ऐसा यूनिट इज कूलम, जो कि साइंटिस्ट थे कूलम, उनके सम्मान में रखी गई है। ठीक है, उनके रिस्पेक्ट में हमने कूलम इसको नाम दिया है, इसको हम कैपिटल सी से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो ये तो छोटी सी बात हो गई, इसमें कुछ समझाने लायक आप कुछ है नहीं। दूसरी हम बात करते हैं, it is a scalar quantity, charge is a scalar quantity. Scalar vector समझते हैं ना आप लोग, it is a scalar quantity. Scalar quantities क्या होती है? वो क्वांटिटी जिनका कोई डायरेक्शन नहीं होता। स्केलर क्वांटिटीज वो क्वांटिटीज होती है जिनका कोई डायरेक्शन नहीं होता। ठीक है, मतलब कि उनको आप बिना डायरेक्शन सेंस को ध्यान में रखे हुए ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, उनका वेक्टर एडिशन करने की आपको जरूरत नहीं है, बिल्कुल एल्जेब्रिकली आप उसको ऐड कर सकते हो। सिंपल सी डेफिनेशन ये है। मान लीजिए मेरे पास दो चार्ज है, मेरे पास दो, दो, दो चार्ज है मेरे पास जो कि वन माइक्रोकूलम और टू माइक्रोकूलम के हैं। ठीक है, माइक्रोकूलम, अच्छा माइक्रोकूलम से मुझे याद आया कि माइक्रोकूलम क्या होता है। अब कूलम जो यूनिट है, कूलम एक बहुत बड़ी यूनिट है, तो प्रैक्टिकल यूनिट जो हमारे पास होती हैं, जो प्रैक्टिकल यूनिट्स हम देखते हुए आए हैं, जो हमारे पास मार्केट में, जो अगर मार्केट में चार्ज मिलता होता तो कैसे मिलता, माइक्रो कूलम, ऐसे माइक्रो कूलम या नैनो कूलम, इसमें हमें, इस फॉर्म में हमें चार्ज मिल रहा होता। ठीक है, तो हम प्रैक्टिकली जब भी, जब भी बात करते हैं, किसी एक्सपेरिमेंटल सेटअप की बात करें, जो एक्सपेरिमेंट्स हम कर रहे हैं, तो एक कूलम का चार्ज होना बहुत बड़ी बात होती है। तो एक कूलम का चार्ज हमारे पास नहीं होगा, हमारे पास micro coulomb, nano coulomb, pico coulomb in form में हम, हम बात करते हैं चार्ज की। तो ये प्रैक्टिकल यूनिट्स हैं। मतलब मैं कहना ये चाह रहा हूं कि स्केलर क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है। मान लीजिए मेरे पास दो चार्ज हैं, एक वन माइक्रो कूलम है, एक टू माइक्रो कूलम है। तो ये अगर मुझसे पूछा जाए कि ये एक माइक, एक माइक्रोकूलम का चार्ज मैं लेकर आया हूं, दो माइक्रोकूलम का चार्ज मैं लेकर आया हूं, इनको मैंने एक बॉडी पर लाकर रख दिया है, ठीक है, या मैंने अपने हाथ में रख लिया है, बताओ मेरे हाथ में कितना टोटल चार्ज होगा, तो आप क्या बोलोगे, टोटल चार्ज सर आपके पास थ्री माइक्रोकूलम होगा।
वही मैं बोलता हूं कि मैंने एक जो चार्ज लिया है उसको मैंने ऊपर पकड़ रखा है, ठीक है, उसको मैं ऊपर के डायरेक्शन में पकड़ रहा हूं, इसको मैं एक, उसको मैं एक को नॉर्थ के डायरेक्शन में पकड़ रहा हूं, इसको वेस्ट के डायरेक्शन में बता, पकड़ रहा हूं। बताओ मेरे दोनों हाथों में मेरा कितना चार्ज होगा? तो आप बोलोगे अभी भी तीन माइक्रोकूलम ही होगा। तीन माइक्रोकूलम क्यों होगा? कहीं भी पकड़ो, अगर चार्ज की बात कर रहे हो कितना टोटल चार्ज आने वाला है, तो वो स्केलर क्वांटिटी है, उसको सीधे सीधे ऐड करो, टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है हमें इसके अंदर, ठीक है। तो बात हो जाती है it is a scalar quantity, आप सीधे सीधे उसको ऐड कर सकते हो। इसको हम एडिटिव नेचर ऑफ चार्ज भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि वो स्केलर क्वांटिटी है इसीलिए वो एडिटिव नेचर में आता है। एनसीईआरटी में दे रखा है कि इट हैज एडिटिव नेचर। तो तीसरा पॉइंट मैं क्या बताऊंगा आपको कि charge has additive nature. Total charge निकालने के लिए सीधे सीधे ऐड कर दो, ठीक है, चार्ज का एडिटिव नेचर होता है, चार्ज हैज एडिटिव नेचर। तो हमें पता गया यहां से कि चार्ज का एडिटिव नेचर होता है। तीन प्रॉपर्टी मैंने यहां पर आपको लिखकर बताई। प्रॉपर्टी क्या? प्रॉपर्टी इसमें एक ही हुई, प्रॉपर्टी तो चार्ज एडिटिव नेचर, बाकी इट इज स्केलर क्वांटिटी, इसको चाहो तो प्रॉपर्टी मान सकते हो, यूनिट कोई प्रॉपर्टी नहीं होती, लेकिन हम उसको इसके अंदर पढ़ लेते हैं हमें, ताकि हमें याद रह जाए प्रॉपर्टीज के फॉर्म में, ठीक है। आगे देखते हैं भाई और क्या होता है चार्ज के बारे में, और क्या क्या चीजें हमें आनी चाहिए। चार्ज एडिटिव नेचर, इसका यूनिट हमने पढ़ लिया, ठीक है। एक देखते हैं, एक प्रॉपर्टी होती है quantization of charge. Quantization of charge या चार्ज इज ऑलवेज क्वांटाइज्ड, या तो ये लिख लो या लिख लो चार्ज इज ऑलवेज क्वांटाइज्ड। ये क्या बात हुई भाई, चार्ज इज ऑलवेज क्वांटाइज्ड का मतलब क्या होता है? ये क्वांटा का मतलब क्या है? क्वांट जो वर्ड हमने लिखा है इसका मतलब क्या है? ये क्वांट का मतलब क्या होता है? क्वांट का मतलब क्या होता है? क्वांटम मैकेनिक्स भी हम पढ़ते हैं, ठीक है। ये क्वांट का मतलब क्या है? क्वांटा का मतलब क्या होता है? क्वांटा का मतलब होता है पैकेट। क्या होता है? पैकेट। मैं हमेशा इसको ऐसा समझाता हूं कि मान लीजिए आपने अमेज़न से कुछ ऑर्डर किया है, किसी वेबसाइट से आपने कुछ ऑर्डर किया है और आपके पास कुछ पार्सल आया है, तो कभी आपके साथ जीवन में ऐसा हुआ है क्या जो चीज़ आपने ऑर्डर की है वो डेढ़ पैकेट में आई हो, ठीक है, या ढाई पैकेट में, पौने तीन पैकेट में आई हो? ऐसा कभी नहीं हुआ होगा आपके साथ। अगर ऐसा नहीं हो रहा है आपके साथ, इसका मतलब यह है कि एक पैकेट जो होता है वो एक पैकेट या तो सिंगल हो सकता है, या दो हो सकता है, या तीन हो सकता है, या चार हो सकता है, डेढ़, ढाई, पौने तीन, साढ़ा सवा चार, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि चार्ज जो होगा वो जब भी ट्रांसफर होगा, चार्ज जो होगा वो जब भी ट्रांसफर होगा वो इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ चार्ज के रूप में होगा, integral multiple of elementary charge के फॉर्म में होगा। अब ये integral multiple of elementary charge क्या है? ये एलिमेंट्री चार्ज वो पैकेट है जिस पैकेट की हम बात कर रहे हैं, वो छोटा छोटा पैकेट है, ठीक है। आपने चार चीजें मंगाई, चार चीजें चार पैकेट में आई, साढ़े चार पैकेट में कभी नहीं आ सकती ना, साढ़े तीन पैकेट में कभी नहीं आ सकती। तो हम कहेंगे कि ये चार चीजें आई जो उसका सबसे छोटा पैकेट जो है, जो ये सबसे छोटा पैकेट है या एक पैकेट जो है उसको हम एलिमेंट्री पैकेट बोलेंगे। यहां पे वो एलिमेंट्री पैकेट हमारे लिए क्या हो जाएगा, हमारा एलिमेंट्री चार्ज हो जाएगा।
और ये चार्ज इलेक्ट्रॉन के ऊपर जो चार्ज होता है उसके बराबर होता है। ये चार्ज इलेक्ट्रॉन के ऊपर जो चार्ज होता है उसके बराबर होता है। तो ई को हम बोलते हैं क्या, Elementary charge. Elementary charge, E को हम क्या बोलते हैं, एलिमेंट्री चार्ज। और इसकी वैल्यू होती है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb, 1.6 point six into ten to minus nineteen coulomb. तो सबसे कम चार्ज जो ट्रांसफर हो सकता है वो है 1.6 into ten to power minus nineteen coulomb. इससे कम चार्ज को आप ट्रांसफर नहीं कर सकते, पॉसिबल नहीं है, ठीक है। इससे कम चार्ज को ट्रांसफर करना पॉसिबल नहीं है। तो मतलब एक बॉडी से दूसरी बॉडी में अगर कुछ चार्ज गया है, मान लीजिए ये मेरे पास कुछ भी रैंडम दो बॉडीज हैं, ठीक है, इस, इस तरह से मेरे पास कुछ रैंडम दो बॉडीज हैं, मैंने बना लिए यहाँ से, और यहाँ से मैंने कुछ चार्ज उठाकर यहाँ पर डाल दिया है, ठीक है। क्यू यहाँ से उठाया मैंने और यहाँ पर लेकर आ गया मैं इस क्यू को। तो क्यू को जो मैं लाया हूं, मैं बेसिकली क्या किया होगा, मैंने इलेक्ट्रॉन्स लेकर आया हूं। क्या लेकर आया हूं, इलेक्ट्रॉन्स लेकर आया हूं। तो जितना चार्ज लेकर आऊंगा वो ई का मल्टीपल होगा ही होगा, और ई का मल्टीपल भी ऐसा होगा कि इंटीग्रल हो, ठीक है। ये एन क्या हो, ये एक इंटीजर हो। तो जब भी किसी बॉडी पर चार्ज होगा वो Q equal to N E के फॉर्म में होगा, जिसको हम कई बार Q equals to plus minus N E भी लिखते हैं, Q equals to plus minus N E भी लिखते हैं, ठीक है। अब क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज से ही ये दो प्रॉपर्टीज निकलती है मुझे दिखाई दे रही हैं, ठीक है। इसके अंदर जितनी भी बातें मैंने बोली इसके अंदर दो चीजें क्या क्या मुझे दिखाई दे रही हैं कि चार्ज कैन बी ट्रांसफर्ड। मैंने बोला जब भी चार्ज ट्रांसफर होगा तो इस बात से हम ये इन्फर कर सकते हैं, अरे भाई चार्ज को ट्रांसफर किया जा सकता है। तो एक तो प्रॉपर्टी हो गई चार्ज की। तो फिफ्थ प्रॉपर्टी हमारे पास क्या हो गई, charge can be transferred, charge can be transferred, charge को हम ट्रांसफर कर सकते हैं। तो प्रॉपर्टी आप लिख सकते हो, क्या क्या लिखोगे, कितनी हो गई, चार, पांच, पांच ही प्रॉपर्टी हो गई। Charge can be transferred, charge can be transferred, एक चीज से एक चीज से दूसरी चीज में, एक बॉडी से दूसरी बॉडी में चार्ज को ट्रांसफर किया जा सकता है, ठीक है। बचपन में एक खेल होता था कि हम चेयर पे बैठ जाते थे और चेयर चेयर बैठने के बाद कोई दूसरा बंदा आता था और पीछे से इस चेयर को रग, उसको मारता था, किसी टाल से या किसी कपड़े से मारता था, ठीक है। और किसी तीसरे बंदे को बोला जाता कि अब तुम हाथ लगाओ, जो मतलब जैसे मैं बैठा हूं तो मुझे हाथ लगाओ, जैसे ही मुझे हाथ लगा तो झटका लगता था, जोर से एकदम झटका लगता था उस बंदे को, उसको पता नहीं होता था बेचारे को कि क्या हो रहा है, जब भी उसको कंसेप्ट नहीं पता होता था कि ऐसा होने वाला है तो उसको झटका लगता था। तो क्या किया उसने मुझे, जब मैं चेयर पे बैठ गया हूं तो उसने पीछे से रगड़ के उसको मार मार के मार मार के चार्ज कर दिया, और जैसे ही वो चार्ज हुआ साथ में मैं भी चार्ज हो गया, और जैसे ही मैं उस बंदे ने मुझे हाथ लगाया, थर्ड पर्सन ने मुझे हाथ लगाया, उसको झटका लगा। क्यों लगा? क्योंकि मेरा चार्ज उसके अंदर ट्रांसफर हो गया। जैसे ही मेरा चार्ज उसके अंदर ट्रांसफर हुआ तो उसको झटका लगा। मतलब हम यहां से इन्फर कर सकते हैं कि चार्ज कैन बी ट्रांसफर, ठीक है, चार्ज को ट्रांसफर किया जा सकता है। और एग्जांपल आप ये लिख भी सकते हो अच्छे अपनी भाषा में, ये वाला एग्जांपल लिखना, बचपन में ऐसा करते थे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जितना अच्छा एग्जाम्पल, जितना ईजी एग्जाम्पल लोगे ना एग्जाम में, उतना आपको नंबर ज्यादा मिलेंगे, आपको लिखने में भी मजा आएगा, ठीक है। तो चार्ज कैन बी ट्रांसफर में समझ आया। दूसरी क्या प्रॉपर्टी हमने इन्फर करी, दूसरी प्रॉपर्टी इन्फर करी हमने, charge can be of two types, charge can be of two types, कौन कौन सा हो सकता है? पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। Q equals to plus minus N E हमने लिखा, तो यहां पर पॉजिटिव चार्ज भी लिखा और नेगेटिव चार्ज भी लिखा। तो ये चार्ज पॉजिटिव भी हो सकता है और चार्ज नेगेटिव भी हो सकता है। तो भैया ये बात है, पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है हमारे पास चार्ज का वैल्यू। अच्छा, इसको क्या और कैसे समझ सकते हैं हम इस चीज को? जैसे हमने एग्जांपल स्टार्ट, स्टार्ट जो किया था, हमने जब हम, अ, चार्ज को समझना चाहते थे, हमने मास को एग्जांपल समझा था, हमने मास को समझा, मास एक प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। तो मास सिर्फ पॉजिटिव टाइप का होता है, हम कह सकते हैं या पॉजिटिव नहीं, हम एक टाइप का बोल सकते हैं कि मास जो होता है वो सिर्फ एक टाइप का हो सकता है, उसके अलावा मास, अ, दूसरे टाइप का नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि आप देखोगे जब भी मास होते हैं उनके बीच में जो फोर्स होता है वो सिर्फ एक टाइप का फोर्स है, ठीक है, अट्रैक्टिव फोर्स ही होता है उसके बीच में। कभी भी रिपल्स, आपने सोचा है कभी, क्या कभी आपने सुना है कि अर्थ सन आपस में रिपेल कर रहे हो, मून अर्थ आपस में रिपेल कर रहे होते, तबाही मच जाएगी ना, ऐसा होता ही नहीं है। लेकिन ऐसा चार्जेस में होता है कि चार्जेस अट्रैक्ट भी करते हैं और रिपेल भी करते हैं, ठीक है। तो अगर अट्रैक्ट कर रहे हैं और रिपेल भी कर रहे हैं तो भैया ये कंफर्म है कि एक तरह का चार्ज तो नहीं होगा, ठीक है, उसके अलावा दूसरे तरह का चार्ज होना आवश्यक है, बहुत ही जरूरी है। अगर दूसरी तरह का चार्ज है तो वो कुछ भी हो सकता है, उसको हम कुछ भी नाम दे सकते हैं, ठीक है, बंटी बबलू, बंटी बबली, कुछ भी नाम दे सकते हैं। हमने सिंपल नाम दिया, हमने क्या नाम दिया उसको, पॉजिटिव और नेगेटिव। दो तरह के चार्ज हमारे पास थे, पॉजिटिव और नेगेटिव, दो तरह के हमने नाम दे दिया उसको पॉजिटिव, हमारे लिए भी चीजें आसान हो गई, ठीक है। बेसिकली पॉजिटिव नेगेटिव देने का सेंस कुछ नहीं था, हमने इलेक्ट्रॉन को नेगेटिव चार्ज दे दिया इसकी वजह से, तो इलेक्ट्रॉन को दे दिया, हमने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर किया, तो हम फिर बोला कि जिस बॉडी पर इलेक्ट्रॉन जाएगा उसका जो चार्ज होगा वो नेगेटिव होगा, और जिस बॉडी से इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगी, वो पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से हमने उसको एक्सप्लेन किया था, तो उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप इसको आसानी से इसको, उसको समझ सकते हो, ठीक है। तो कुछ, अ, सात, अ, छह प्रॉपर्टीज हमारे पास हो गई हैं। एक प्रॉपर्टी और देखते हैं क्या करेंगे हम। Charge is always charge is always related with mass, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, charge is always related mass, मतलब कि जहां पर भी चार्ज होगा वहां पर मास होगा ही होगा। मतलब मैं क्या कोई बोल, मैं अगर बोल रहा हूं कि इस बॉडी के ऊपर चार्ज है, तो मेरा कहने का मतलब ये, मतलब उस, उस, उससे आप ये भी इन्फर कर सकते हो कि इस बॉडी पर चार्ज है मतलब इसके ऊपर मास होगा ही होगा, ये हंड्रेड परसेंट ट्रू होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर चार्ज को कैसे ट्रांसफर किया हमने, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन की बात करें तो इलेक्ट्रॉन के पास, इलेक्ट्रॉन के खुद के पास मास होता है, इलेक्ट्रॉन खुद के पास मास होता है nine point three one ten पर माइनस थर्टी वन के जी। अगर आप इस इलेक्ट्रॉन को लेकर जा रहे हो कहीं पर, इधर से उधर कर रहे हो, मतलब आप मास को भी ट्रांसफर कर रहे हो, तो चार्ज हमेशा ही मास के साथ होता है। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि चार्ज हो और मास ना हो, लेकिन हाँ उल्टा हो सकता है, ठीक है, उल्टा हो सकता है कि मास हो, मास हो चार्ज ना हो, मास हो और चार्ज ना हो, यह पॉसिबल है, ये पॉसिबल है, इसका उल्टा पॉसिबल नहीं है। चार्ज हो मास ना हो, ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज हमने देखी हैं चार्ज की, जिसके अंदर हमने सारी कवर कर ली हैं, सारी सारी चीजें हैं। अब और आगे बढ़ते हैं और चीज़ों को सीखते हैं, ठीक है। प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज आपने आप, आप आराम से लिखें, इसको समझे, जो मैंने समझाया उसको अपनी लैंग्वेज में लिखें, नोट्स बनाते जाएं अपने, ठीक है। अपनी लैंग्वेज में लिखते जाओगे ना तो आपको चीज़ें समझ में आती जाएंगी। मैं डिक्टेट करता जाऊंगा, आपको लिखते जाओगे तो आपका ध्यान डिक्टेशन पे होगा कि मैं क्या लिखवा रहा हूँ, ठीक है। आप ये नहीं समझोगे कि क्या समझ के लिखना है। जब मैं समझ के लिखवा रहा हूँ, आप उसको समझ के नहीं लिख लोगे, लिखोगे, लेकिन आपको खुद से लिखोगे तो आप समझ के लिखोगे, आपके दिमाग में वही चल रहा होगा जो आपको लिखना है, लिखना है। अगर मैं डिक्टेट करता हूं तो आपके दिमाग में वो चल रहा होगा जो मैं बोल रहा हूं, तो डिफरेंस है। इसलिए मैं चाहता हूं कि आप खुद से लिखो, अपनी लैंग्वेज में इसको लिखते जाओ, लिखते जाओ, लिखते जाओ और अपने लैंग्वेज में अपने नोट्स बनाते जाओ। हम आगे बढ़ते हैं, हम आगे बढ़ के पढ़ते हैं क्या पढ़ेंगे अब हम प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज के बाद कूलम्स लॉ, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई कूलम्स लॉ। कूलम्स लॉ पे क्वेश्चन बनता नहीं है वैसे तो डायरेक्टली, लेकिन इनडायरेक्टली आपको कूलम्स लॉ बहुत काम आता है, बहुत ही हंड्रेड परसेंट मान लो कि कूलम्स लॉ नहीं आएगा तो आपको आगे की चीजें नहीं आ सकती, क्योंकि कूलम्स लॉ बेस बनता है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का और आगे कई चीजों का कूलम्स लॉ बेस बन जाता है हमारे लिए। तो हम देखते हैं कूलम्स लॉ क्या कहता है भाई, कूलम्स लॉ क्या कह रहा है हमसे। कूलम्स लॉ कह रहा है भाई कि अगर हमारे पास दो चार्ज हैं, मान लेते हैं हमारे पास ये दो चार्ज हैं, कुछ प्लस प्लस ले लेते हैं हम, ठीक है, पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज ले लेते हैं हम, कुछ भी पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज ले लेते हैं, और हम मानते हैं कि कुछ ये आर डिस्टेंस पर रखे हैं एक दूसरे पर, दो एक दूसरे से, और इनके ऊपर चार्ज जो है वो Q1 है और इसके ऊपर चार्ज जो है वो Q2 है, ठीक है। Q1 Q2 charge हमने लिए हैं और जो कि आर डिस्टेंस पर एक दूसरे पर एक दूसरे से रखे हैं। अब क्या करें भाई इसके अंदर, अब क्या कर सकते हैं, अब क्या कर सकते हैं हम इसके अंदर क्या करें भाई। तो कूलम ने क्या बोला, सबसे पहले तो कूलम ने बोला कि ये लॉ है। लॉ है का मतलब क्या होता है कि लॉ कभी भी आप प्रूफ नहीं कर सकते हो, लॉ लॉ है, लॉ कानून है, इसको आपको मानना पड़ेगा, ठीक है। रेड लाइट क्रॉस क्यों नहीं करनी है ये नहीं पूछते हम, वे लॉ है, रेड लाइट क्रॉस नहीं करनी है मतलब नहीं करनी है, ठीक है। तो अगर हम लॉ बोलते हैं तो कूलम ने बोला कि ये लॉ है, उन्होंने कुछ किए होंगे एक्सपेरिमेंट देखे होंगे, लेकिन उनका लॉ बना दिया उन्होंने। उन्होंने बोला कि ये जो चार्जेस हैं भैया, इनको अगर मैं रख रहा हूं तो ये चार्ज पास में टिक ही नहीं रहे, ठीक है, पास में टिक ही नहीं रहे, मतलब जहां पे रखना चाह रहा हूं मैं छोड़ ही नहीं पा रहा हूं उनको, जैसे ही छोड़ता हूं ये दूर भाग जाते हैं, दूर भाग जाते हैं। अगर मैं पॉजिटिव नेगेटिव ले आता हूं तो ये पास आ जाते हैं, पॉजिटिव पॉजिटिव ले आता हूं दूर चले जाता हूं, नेगेटिव नेगेटिव ले आता हूं तो दूर चले जाते हैं, मतलब अट्रैक्शन रिपल्जन कुछ ना कुछ हो रहा है। अगर अट्रैक्शन रिपल्जन हो रहा है तो इनके बीच में फोर्स होगा। कूलम ने यह बात बोली और बहुत खुश हो गए कि इनके बीच में फोर्स तो होगा ही होगा, लेकिन इतने में वो सेटिस्फाई नहीं, उनको उन्होंने और बताया कि इनके बीच में फोर्स होगा वो कितना होगा, कैसे होगा, क्या होगा। उन्होंने बताया कि इनके बीच में जो फोर्स होगा वो फोर्स जो होगा वो इनके मल्टीपल के, इनके चार्जेस के मल्टीपल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और इनके बीच की दूरी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा, इनके बीच की दूरी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा, इन्होंने ऐसा बोला। ठीक है, बड़े खुश हुए, बोले कि ये होगा, तो हमने बोला कि ठीक है आप अलग-अलग क्यों बोल रहे हो उसको, आप एक ही चीज में बोल दो, तो F जो होगा वो Q1 Q2 by R square, ऐसे प्रोपोर्शनलिटी आ जाएगी हमारे पास। ठीक है, इसको आप ऐसे लिख दो, अलग-अलग क्यों लिख रहे हो उसको। फिर बोला कि बहुत अच्छी बात है, और हमने बोला कि ये K Q1 Q2 by R square होगा, और यहां पर हमने एक कांस्टेंट लगा दिया प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाकर, और पूछा कि भैया ये के क्या है, तो कूलम ने बोला कि ये एक कांस्टेंट है जिसकी value nine into ten to power nine मैं ले रहा हूं, nine into ten to power nine मैं ले रहा हूं। ठीक है, तो उन्होंने बता दिया कि nine into ten power nine value ले ली, तो क्यों ली nine into nine into ten power nine, उन्होंने वैल्यू ली थी वन, ठीक है, लेकिन वो वैल्यू उन्होंने सीजीएस में ली थी। ठीक है, जब हमने इसको एसआई सिस्टम को हमने अडॉप्ट किया, सीजीएस सिस्टम में काम करना बंद कर दिया, बंद मतलब जब हम जनरली एसआई सिस्टम में काम करने लगे तो हमने देखा कि के की वैल्यू एसआई सिस्टम में nine into ten power nine आ रही है। ठीक है, तो हमें कोई टेंशन नहीं, हम ले लेंगे एक वैल्यू याद रखने में हमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, तो हमसे ये पूछा भाई, अच्छा उन्होंने बोला कि इसके पीछे फोर्स लग रहा है, तो ये कौन फोर्स लगा रहा है, एक दूसरे पर लगा रहे हैं कि Q1 Q2 पे लगा रहा है या Q2 Q1 पे लगा रहा है, ये पता कैसे चलेगा कौन सा फोर्स है ये, F जो वैल्यू रखी किस कौन सा फोर्स है। तो ठीक है, आपने देखा कि भाई Q1 Q2 पे फोर्स लगा रहा होगा, इस तरफ ये इसको इधर फेंक रहा है, मैं मान लेता हूं कि ये जो फोर्स है ये वन लगा, ये टू पे लगा रहा है वन, ठीक है, और ये फोर्स जो है ये वन लगा रहा है, ये वन पे लगा रहा है टू, ठीक है, ये दोनों फोर्स होगा मेरे पास डायरेक्शन के साथ ये कि इनको दूर दूर भगा रहा होगा। फिर कूलम को न्यूटन की बात याद आई, न्यूटन ने कहा था कि जो फोर्सेस होते हैं वो पेयर्स में एग्जिस्ट करते हैं, और पेयर्स में एग्जिस्ट करते हैं मतलब अगर एक फोर्स दूसरी बॉडी पर, अगर एक बॉडी दूसरी बॉडी पर फोर्स लगा रहा है तो उतना ही फोर्स दूसरी बॉडी पहली बॉडी पर लगा रही है। एक्शन रिएक्शन पेयर की उन्होंने बात की थी। तो उन्होंने बोला कि अच्छा ये तो एक्शन रिएक्शन पेयर बन रहा है, तो उन्होंने कहा कि जितना फोर्स वन टू पे लगा रहा होगा भैया उतना ही फोर्स तो टू वन पे लगा रहा होगा, चाहे डायरेक्शन अपोजिट हो, लेकिन इनकी जो वैल्यू है, इनका जो मैग्नीट्यूड है वो तो बराबर आ रहा होगा। तो उन्होंने बोला कि ये जो एफ यहां पे लिखा है ना, आप इसको एफ लिख दो, दोनों की वैल्यू बराबर आएगी, दोनों एक दूसरे पे जो फोर्स लगा रहे होंगे वो Q1 Q2 आएगा और आर स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल आएगा। आपके पास ये फॉर्मूला बन जाएगा K, K Q one Q two by R square. तो ये कूलम्स लॉ हुआ। अब उन्होंने के की बात करी तो के की वैल्यू देगी nine into ten power nine, ये वैल्यू दे दी। इनसे, इनसे पूछा गया कूलम से कि बताइए इसकी यूनिट क्या लेंगे भैया आप, तो उन्होंने कुछ नहीं, आप इसको इधर ले जाएं और इन दोनों को इधर ले आए, तो इन दोनों को इधर ले आएंगे तो आपके पास क्या बन जाएगा, K is equals to F R square by Q one Q two. F क्या है यहां पर, न्यूटन, एम ये क्या है मीटर स्क्वायर, और ये कूलम, कूलम तो कूलम का स्क्वायर, ठीक है। तो के की यूनिट क्या बन गई, newton metre square by coulomb square. तो के nine to ten power nine क्या होगा, newton metre square by coulomb square. तो ये हमें यहां से पता चल गया।
ठीक है भाई, पता चल गया, पता चल गया, पता चल गया, तो कर लेंगे हम इसको। ये हमारे पास कूलम लॉ आ गया भाई, कूलम लॉ हमारे पास ये आ गया है। ठीक है, अब क्या करें हम, कूलम लॉ आ गया तो उसके ऊपर हम देखते हैं कि अगर इस कूलम लॉ को हमने देखा कि अभी सिर्फ मैग्नीट्यूड के हमने बात की है कि एक दूसरे पर ऐसे ऐसे लगा रहे हैं, अगर मेरे से पूछा जाता कि बताइए आप कि ये कूलम लॉ को आप, ये फोर्स जो है एक वेक्टर क्वांटिटी है, फोर्स तो वेक्टर क्वांटिटी है ना, तो फोर्स को वेक्टर क्वांटिटी अगर आप लें तो इस फोर्स को वेक्टर क्वांटिटी लेकर आप कैसे प्रूव करो, आप कैसे लिखोगे एक वेक्टर क्वांटिटी के साथ इस फोर्स को। ठीक है, तो हमें कोशिश कर लेते हैं भाई कैसे लिखेंगे हम इसको, कैसे लिखेंगे। तो हमने बोला कि हमारे पास जो ये फोर्स आ रहा है ना, ये जो है वो K Q one Q two by R square के बराबर आ रहा है। अब मुझे इसका डायरेक्शन चाहिए, डायरेक्शन के लिए क्या करते हैं हम, डायरेक्शन के लिए हम एक यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर देते हैं और हम देख सकते हैं कि इसका जो डायरेक्शन आ रहा है, इसका जो डायरेक्शन आ रहा है वो इस लाइन के अलोंग आ रहा है जो लाइन इन दोनों को जोड़ रही है, जो लाइन इन दोनों को जोड़ रही है उस लाइन के अलोंग इन फोर्सेस का डायरेक्शन आ रहा है। देखो आप इसको देखो और इसको देखो, इन दोनों का लाइन का फोर्सेस फोर्स कहां आ रहा है, वो उस लाइन पे आ रहा है जो कि लाइन इनको जोड़ रही है। ठीक है भाई, जोड़ दी, अच्छी बात है। अगर जोड़ रही है तो हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे कि आर वेक्टर, आर कैप को हम कैसे लिख पाएंगे, हम आर कैप को कुछ ऐसे लिख पाएंगे, R vector by magnitude of R. इसी तरह से हम यूनिट वेक्टर को लिखते हैं तो हमें क्या मिलेगा, K Q one Q two, K Q one Q two by R cube dot R vector, dot R vector. ये पता चल गया हमें इस फोर्स का वेक्टर फॉर्म। तो ये इसको बोलते हैं हम vector form of Coulomb's law, vector form of Coulomb's law. ठीक है, इसको आप ऐसे याद रख सकते हो, पूछ लिया जाए तो इसको लिख दो, और यही vector form, vector form of Coulomb's law है। कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसके अंदर, बहुत आसान सी चीज है। अच्छा, ये वेक्टर फॉर्म काम कहाँ आएगा, अभी भी तो देखना पड़ेगा ना काम कहाँ है। कोई चीज़ हम पढ़ रहे हैं तो उसको काम भी तो होना चाहिए ना, हम तो ऐसी हमें थोड़ी पढ़ लेते हैं कि ठीक है हमें बता दिया तो हमें पढ़ लिया, किताब में दिया हुआ है इसलिए पढ़ना है, लेकिन पता भी तो होना चाहिए ना ये वेक्टर फॉर्म काम कहाँ आने वाला है। कूलम्स लॉ तो हमें पता है कि इसका जो फॉर्म है, जो दूसरा वाला फॉर्म है कूलम लॉ का, वो तो हमारे पास फोर्स निकालने के काम आ जाएगा, मैग्नीट्यूड निकालने के काम में आ जाएगा। किसी दो पार्टिकल के बीच में कितना फोर्स है हम पता कर सकते हैं आराम से कूलम लॉ से। लेकिन ये वेक्टर फॉर्म कहाँ काम आने वाला है, तो वेक्टर फॉर्म कहाँ काम आने वाला है उसके लिए हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, इसको समझते हैं कि मान लीजिए हमारे पास ये एक ट्राइंगल है, इक्विलेटरल ट्राइंगल ले लें, इक्विलेटरल ट्राइंगल है हमारे पास भैया। इक्विलेटरल ट्राइंगल, ट्राइंगल क्या है मतलब, इक्विलेटरल ट्राइंगल की वर्टिसेस पर हमने कुछ तीन चार्ज रखे हैं, ये इस तरह से, इस तरह से और इस तरह से। इसको कितना ले लेंगे आप, इसको ले लें आप क्यू, तीनों को क्यू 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 ले लेते हैं, क्यू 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 क्यू। ठीक है, हमने क्यू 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 मान लिया तीनों चार्ज को, ये हमारे पास तीनों चार्ज हैं, ये क्यू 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 के बराबर हैं। तो अच्छा, क्यू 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 के बराबर हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा इसके अंदर, हमें पता करना है कि किसी भी दूसरे चार्ज की वजह से आप किसी एक चार्ज पर, किन्हीं दो दूसरों चार्जों की वजह से किसी एक चार्ज पर बता दीजिए कितना Electric Field आने वाला है, इसको कितना फोर्स आने वाला है, Electric Field नहीं कितना फोर्स, कितना फोर्स निकलने वाला है। तो कैसे करेंगे हम इसको, कैसे कर सकते हैं इसको, क्या करना, क्या करना पड़ेगा इसके अंदर हमें, तो आप देखोगे कि ये जो साइड है, अगर इसको मैं मान लूँ ए, ये साइड है, मैं इसको मान लेता हूँ ए, ठीक है। तो मुझे लिखना पड़ेगा कैसे, मुझे पता करना पड़ेगा फोर्स। तो मैं बोलूँगा कि इस इसकी वजह से इस पर जो फोर्स लग रहा है वो कुछ ऐसे लग रहा है, मैं मान रहा हूँ मैं इसके ऊपर फोर्स निकाल रहा हूँ, और इसकी वजह से जो ऐसे फोर्स लग रहा है वो इस कितना लग रहा है। अच्छा, मैग्नीट्यूड की बात करता हूँ तो इन दोनों इन दोनों के बीच में जो फोर्स आ रहा है वो कितना आ रहा है, के क्यू क्यू अपॉन ए, इनके बीच की दूरी कितनी है, ए स्क्वायर, ठीक है। और इनकी वजह से जो आ रहा है वो कितना आ रहा है, K Q Q upon A square, K Q square upon A square, ये मेरे पास फोर्सेज आ रहे हैं, ठीक है। चलो अच्छी बात है, लेकिन मुझे पता करना है टोटल फोर्स कितना है। टोटल फोर्स कितना है, फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, इस पे भी एफ लग रहा है, इस पे भी एफ लग रहा है, लेकिन अलग अलग डायरेक्शन में लग रहा है, तो इसको ऐसे ऐड तो नहीं किया जा सकता। इसके लिए मुझे इसको वेक्टर सम करना पड़ेगा, मुझे इसका वेक्टर सम करना पड़ेगा। भैया कैसे वेक्टर सम किया जाए, बड़ी दुविधा है। अच्छा, इस दुविधा को कैसे दूर किया जाए, तो मुझे बोला गया कि आप इस दुविधा को दूर ऐसे करें कि आप इसका यूनिट वेक्टर निकाल लें और इसका यूनिट वेक्टर निकाल लें, ठीक है। ये यूनिट वेक्टर अगर आपको पता चल जाते हैं तो आप आराम से फिर लगा सकते हो। तो इसका वेक्टर फॉर्म कैसे हो जाएगा, K Q square by A square A cap plus K Q square by A square, ठीक है, नॉट ए कैप, इसको हम मान लेते हैं ए बी और इसको मान लेते हैं हम सी, इसको हम लिखेंगे ए बी कैप और इसको हम लिखेंगे सी बी कैप, ठीक है। ये अगर मुझे सी बी सी बी कैप और ए बी कैप, अगर मुझे ये डायरेक्शन पता चलना है तो मेरा काम हल हो जाएगा, मेरा काम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो एक तो हम ये कर सकते हैं बिल्कुल, अगर हमें वेक्टर में बहुत अच्छे से आता हो तो इसको हम ऐसे कर सकते हैं। इसका करने का एक तरीका और है, ठीक है। वो क्या तरीका है, अगर हमें पता चल जाए कि इनके बीच में एंगल कितना है तो भी तो हम कर सकते हैं। और हमें कहा था कि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये एंगल भी 60 डिग्री, ये एंगल भी 60 डिग्री और ये एंगल भी 60 डिग्री। अगर ये एंगल 60 डिग्री तो ये एंगल भी 60 डिग्री। और हमें पता है कि अगर मेरे पास दो वेक्टर हैं, A vector and B vector, और मुझे उनको ऐड करना है तो इनका जो एडिशन होता है, जो रिजल्टेंट वेक्टर आता है, वो root A square plus B square plus two A B cos theta के बराबर आता है, ठीक है। अब हमारे पास इसमें बेसिकली क्या है, हमारे पास दो फोर्सेस हैं इस तरह से, ये फोर्स F और ये फोर्स F, ठीक है। इनके बीच का एंगल कितना है, 60 डिग्री। तो मैं क्या लिख सकता हूं, इनका जो रिजल्टेंट आएगा वो कितना आएगा, F net equals to root F square plus F square plus two F F, यानी कि two F square cos 60 degree, ठीक है। इसको आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। और इनका डायरेक्शन, नेट फोर्स का डायरेक्शन कितना आ जाएगा, क्योंकि ये बराबर फोर्सेज हैं तो एक ऊपर की तरफ इस पर टोटल फोर्स लग रहा होगा, जिसका डायरेक्शन भी आप बता सकते हो, ठीक है। तो आपको अगर वेक्टर बहुत अच्छे से आता है तो वेक्टर फॉर्म से आप करें, नहीं तो आप इस फॉर्म से करें, डायरेक्शन अलग निकालें और मैग्नीट्यूड अलग निकालने की कोशिश करें, तो ये ज़्यादा आसान है, ठीक है। ये हमने बात की कूलम लॉ पे, थोड़ी छोटी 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 बात हमने कूलम लॉ पर करी। अब हम और आगे बढ़ते हैं और कहानी को आगे बढ़ाते हैं और हम चलते हैं Electric Field पर। कहाँ पर चलते हैं हम, Electric Field पर। मैं बिल्कुल जितनी चीजें जरूरी हैं वो सब लेकर चल रहा हूं आपके साथ, आपको बिल्कुल बताता हुआ जा रहा हूं कि क्या-क्या आपसे पूछा जा सकता है। बिल्कुल जो भी कंसेप्ट इसके अंदर कवर हो सक होने चाहिए वो सारे कंसेप्ट मैं इसमें कवर कर रहा हूं। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज पर हम आ गए हैं जिसको हम कहते हैं Electric Field. क्या कहते हैं? Electric Field. क्या होती है Electric Field, इस पर हम थोड़ी सी चर्चा भी करेंगे। Electric Field क्या होती है भाई? Electric Field क्या होती है? अब देखो, जैसे कि आपने मैग्नेट देखी हुई, कभी मैग्नेट की बात कर लेते हैं हम, ठीक है, वैसे वो magnetic field होती है, लेकिन एग्जांपल देने में क्या जा रहा है, एग्जांपल समझाने में आपको कोई परेशानी तो है नहीं। Magnetic field जो आपकी जो मैग्नेट होती है, तो मैग्नेट को जब आप एक दूसरे के पास लेकर आते हो, देखिए आपने करा होगा ये, ठीक है, बचपन में करके देखा होगा कि मैग्नेट को जब आप एक दूसरे के पास लेकर आते हो तो या तो बहुत जल्दी चिपक जाती है वो, या फिर वो एक दूसरे को दूर करते, मतलब एक दूसरे के पास ही नहीं आती, आना ही नहीं चाहती पास में ना। तो हमारे पास ऐसी चीजें होती हैं। तो क्या हो रहा होगा, क्या मैग्नेट, एक मैग्नेट है उसकी वजह से दूसरी मैग्नेट पर कुछ फोर्स लग रहा होगा, कुछ इफेक्ट आ रहा होगा, कुछ इफेक्ट आ रहा होगा, वो जो इफेक्ट होगा उसको हम क्या कहेंगे, उस इफेक्ट को ही हम magnetic field कहते हैं। बेसिकली सीधी सीधी भाषा में तो ऐसे समझते हैं इसको। और Electric Field क्या होगा, जैसे Electric Field वैसे होगा जैसे magnetic field था, तो Electric Field को समझने के लिए हम ये कहेंगे कि मेरे पास अगर दो चार्ज हैं तो दो चार्जेस के बीच में जो, अ, इंटरैक्शन हो रहा होगा और जितनी देर तक, जितनी दूर तक इंटरैक्शन हो रहा होगा, जितनी दूर तक इंटरैक्शन हो सकता होगा, उस फील्ड को, उस जगह को जहां तक मैं इफेक्ट फील कर सकता हूं इलेक्ट्रिक का, अ, चार्ज का, उसको हम Electric Field कहेंगे, ठीक है। तो the area, the space in which the effect of charge can be felt is known as the electric field, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि मान लीजिए मेरे पास कोई चार्ज है क्यू, कोई क्यू चार्ज है, मैंने इसको यहां रख रखा है, ठीक है, और एक और चार्ज है क्यू डैश, ठीक है, एक और चार्ज है क्यू डैश। अब मैं इन्फिनिटी पर, ये इन्फिनिटी पर था, इन्फिनिटी पर इसको कोई मस्त मस्त था, कोई टेंशन वाली बात इसको थी नहीं। जैसे जैसे मैं इसको पास में लाने लगा, इस चार्ज के जैसे जैसे मैं इसको पास में लाने लगा, वैसे वैसे इसको कुछ रिपल्जन फील होने लगा, जैसे जैसे इसको रिपल्जन फील होने लगा। अब बिल्कुल पास तो लाया नहीं हूं इसको, मतलब बिल्कुल इसको चिपका तो दिया नहीं है, मतलब फोर्स, फोर्स अगर मैं बात करता हूं कि फोर्स लग रहा है, तो फोर्स लगने के लिए हम देखते हैं कि क-, क-, कई बार हम जब फोर्स लगाते हैं तो स्ट्रिंग से कनेक्ट कर लेते हैं, तो उसमें हम खींचते हैं तो स्ट्रिंग से, अ, वो बंधा हुआ होता है। लेकिन आप यहां देखो कि इसमें एक इन-, इसमें एक इनविजिबल स्ट्रिंग टाइप है जो उसके ऊपर फोर्स लगा रही है। तो वो इनविजिबल स्ट्रिंग जो है वो कौन सा फोर्स, वो जो, वो जो, वो जिस एरिया में फोर्स लगा पा रही होगी उस एरिया को हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे इसका Electric Field. क्या कहेंगे हम इसका? Electric Field, ठीक है। तो इस चार्ज की वजह से इस क्यू पर जो इफेक्ट आ रहा होगा और जहां तक आ रहा होगा उसको हम Electric Field कहेंगे।
तो इसको मैथमेटिकली कैसे डिफाइन करें भाई, ये तो हमने समझ लिया कि ये होता है, इसका मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन कैसा होगा वो भी तो हमें देखना पड़ेगा ना। तो अगर मान लो ये क्यू डैश, क्यू डैश जो है इसका वैल्यू मैं वन कूलम ले लेता, कैसे हमने डिफाइन किया Electric Field को कि मैंने इसका वैल्यू वन कूलम ले लिया। तो अगर मैं कोई वन कूलम का चार्ज लेकर आ रहा हूं, इसको मैं टेस्ट चार्ज बोलता हूं। टेस्ट चार्ज क्यों बोलता हूं? क्योंकि मैं मानता हूं कि ये किसी और चार्ज के ऊपर इफेक्ट नहीं करेगा, अपना फील्ड नहीं बनाएगा, अपना कुछ भी नहीं करेगा ये, ठीक है, इसलिए उसको टेस्ट चार्ज बोलता हूं। तो ये अगर मैं एक कूलम का चार्ज यहां पर लेकर आ रहा हूं तो इस एक कूलम के चार्ज के ऊपर जो फोर्स लगा रहा होगा ये चार्ज, उसको मैं क्या बोलूंगा, उसको मैं बोलूंगा इसकी Electric Field. तो Electric Field जो होगी वो एफ बाय क्यू के बराबर होगी, ठीक है। Electric Field किसके बराबर होगी, F by Q, sorry not Q, F by one coulomb के बराबर होगी, एफ बाय वन कूलम के बराबर होगी, ठीक है। अच्छा, मैं बात करूं कि वन कूलम की जगह मैंने एक बहुत ही छोटा सा टेस्ट चार्ज ले लिया है जिसको मैं क्यू डैश बोलता हूं या क्यू बोल देता हूं इसको मैं, ठीक है। तो ई किसके बराबर होगा, अच्छा क्यू यहां पर भी लिया हमने, तो ई किसके बराबर होगा, ई जो होगा वो एफ बाय क्यू डैश के बराबर होगा। This will be the value of E, this will be the value of electric field. Electric field की जो जनरल डेफिनेशन है वो ये है कि it is force experienced by a test positive charge, a test positive unit charge लिख सकते हैं आप Electric field. Electric field is the force experienced by a test positive unit charge, force experienced by a test positive unit charge due to another charge present in its vicinity, ठीक है। तो जिस चार्ज की वजह से वो फील कर रहा है तो वो जितना फोर्स लेकर आए और द वैल्यू ऑफ चार्ज जो फील कर रहा है इफेक्ट हो उसको हम डिवाइड कर दें तो हमारे पास ई का वैल्यू मिल जाता है, हमारे पास E equals to F by Q dash यहां से मिल जाता है, ठीक है। अच्छा, बात करते हैं, छोटी छोटी बातें करते हैं। हम बात कर लेते हैं कि अगर मान लीजिए हमारे पास कोई चार्ज है जो कि पॉइंट चार्ज है, ठीक है, जो पॉइंट चार्ज मैंने बना रखा था, इसकी वजह से देखते हैं इसकी वजह से कितना हमारे पास Electric Field आ रहा है। किसी भी डिस्टेंस से बात कर लेते हैं हम कि मान लीजिए कि ये आर डिस्टेंस से मुझे पता करना है कि आर डिस्टेंस पर कितना Electric Field आ रहा है। अब यहां पर कोई चार्ज नहीं है मेरे पास, ठीक है, अब यहां पर कोई चार्ज नहीं है, इसकी मुझे फील्ड की बात कर रहा हूं मैं, तो मैं अज्यूम कर लूंगा कि मैंने यहां पर वन कूलम का चार्ज रखा है, ऐसा मैं अज्यूम कर लूंगा कि मैंने यहां पर वन कूलम का चार्ज रखा है, कोई चार्ज रखा हुआ नहीं है वहां पर, ठीक है। तो इसका जो फोर्स आता था वो कितना आता था पॉइंट चार्ज की वजह से, K Q K Q one Q two by R square, K Q Q dash by R square, ये आता था, ठीक है। अब Electric Field की हम बात करें तो Electric Field कितनी आएगी, K Q Q dash by R square but upon Q dash, ठीक है। तो ये क्यू डैश से क्यू डैश कट जाएगा, तो इस क्यू की जो फील्ड आएगी वो किसके बराबर आएगी, K Q by R square के बराबर इस क्यू की फील्ड आ जाएगी। इस क्यू की जो फील्ड होगी वो K Q by R square के बराबर आ जाएगी। बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। ये फॉर्मूला हमारे पास बन गया electric field due to a point charge. Electric field due to a point charge का फॉर्मूला हमारे पास क्या बना है, K Q by R square.
Electric field due to a point charge कितना होगा, K Q by R square. ठीक है, ये हमें याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। जितने भी फॉर्मूले हम आगे ड्राइव करेंगे, जितनी फॉर्मूले चीज़ें हम आगे करेंगे वो इसी फॉर्मूले से निकाले करेंगे, तो हमें बहुत अच्छे से पता होना चाहिए कि electric field due to a point charge कितना होता है, E equals to K Q by R square होता है। ठीक है, इसका एप्लीकेशन वगैरह हम भी हम बात करते हैं अभी। ठीक है, ये हमारे पास क्या मिल गया, electric field due to a point charge हमें मिल गया है। ठीक है, अब Electric Field तो मैंने बता दिया कि ये फील्ड होती है, ठीक है, आसपास होती है इसकी आप जो कोई भी चार्ज होता है उसके आसपास जो इफेक्ट आप आ, फील कर सकते हो उसको हम Electric Field कहते हैं। ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन इसका मैनिफेस्टेशन कैसा होगा, ठीक है, इसको हम कैसे देखेंगे, इसको हम विजुअलाइज कैसे करेंगे इस चीज को। अगर मैं इसको देखना चाहता हूं या बनाना चाहता हूं या आपको दिखाना चाहता हूं तो आपको कैसे दिखाऊंगा मैं Electric Field को। तो Electric Field दिखाने के लिए मैंने एक तरीका बना लिया है या एक मेथड बना लिया है जिसको मैं बोलता हूं Electric Field लाइंस। क्या बोलता हूं, Electric Field लाइंस। इसको मैं बोलता हूं Electric Field लाइंस या electric lines of forces, electric lines of force. ठीक है, Electric Field लाइंस या इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स, ये क्या होती है Electric Field लाइंस, क्या बला है भाई ये? तो Electric Field को दिखाने के लिए, Electric Field को दिखाने के लिए जो मेथड मैं यूज कर रहा हूं those are called electric field lines. ठीक है, तो अब हर चार्ज की वजह से मैं Electric Field लाइन आपको बना के बताने वाला हूं कैसे कैसे बनती है Electric Field लाइंस। ऑब्वियसली हम लोग ड्रॉ करेंगे इसको, तो मान लेते हैं कि मेरे पास ये एक पॉजिटिव चार्ज है, इस पॉजिटिव चार्ज की मुझे Electric Field लाइंस बनानी है। ठीक है, ये पॉजिटिव चार्ज है, अपने चारों तरफ, अपने चारों तरफ इसने एक फील्ड बना लिया होगा, इसने एक फील्ड बना लिया होगा अपने चारों तरफ। उस फील्ड को कैसे दिखाएंगे, उस फील्ड को कैसे दर्शाएंगे और कहां तक जाएगी, क्या होगी फील्ड, क्या प्रॉपर्टीज होंगी इसकी, उस पर हम थोड़ी थोड़ी बात अभी करते हैं। तो पॉजिटिव चार्ज अगर हमारे पास है तो पॉजिटिव चार्ज की जो फील्ड होगी वो चार्ज के अंदर से निकलती हुई हमें दिखानी है। ठीक है, हमें याद रखना है कि पॉजिटिव चार्ज से निकलती, अंदर से निकलती हुई फील्ड जो है, लाइंस जो लाइंस जो है वो हमें दिखानी है। तो पॉजिटिव चार्ज ऐसा होगा जैसे उसके अंदर से फील्ड लाइंस निकल रही हैं। तो फील्ड लाइंस को आप कैसे समझ सकते हो, जैसे कि ये कंसेप्ट डेवलप कैसे हुआ होगा, जैसे मैं आपको अगर समझाना चाहूं तो आपने एक बल्ब देखा है, ठीक है, बल्ब से अगर मैं बोलता हूं कि वहां से रोशनी निकलते हुए दिखाओ तो कैसे बनाते हो, बचपन से बनाते हो ना, या सूरज से बनाते हो, सूरज से दिखाते हो, कैसे बनाते थे भाई, सूरज से रोशनी इस तरह निकल रही है, ठीक है, एक स्माइली फेस भी हम उसके ऊपर बना देते थे, ठीक है, चाहे वो स्माइल कर रहा हो चाहे नहीं कर रहा हो, चाहे बहुत दुखी हो, लेकिन हमारे लिए वो स्माइल कर रहा है, which is a good thing, ठीक है। लेकिन हम ऐसे दिखाते हैं कि जिससे लाइन्स बाहर निकले, तो ये आपके मन में आया कहां से, ये चीज आपके मन में कहां से आई, क्योंकि आपने देखा होगा कहीं पर, आपने या सूरज को देखा होगा तो आपको लगा होगा यार इसके अंदर से रोशनी इस तरह से निकल रही है, तो चार्ज में से हम ऐसा क्यों नहीं दिखा सकते, कहां दिक्कत वाली बात है उसके अंदर, ठीक है। तो चार्ज में से हम दिखाते हैं कि चार्ज में से जो इलेक्ट्रिक लाइंस है, Electric Field लाइंस है, वो कुछ इस तरह से निकल रही है और पॉजिटिव चार्ज से बाहर जा रही है।
पॉजिटिव चार्ज से ये बाहर निकल रही है। अब नेगेटिव चार्ज की अगर बात करते हैं तो नेगेटिव चार्ज में क्या हो रहा होगा, नेगेटिव चार्ज में भाई जो इफेक्ट है वो बिल्कुल इसका अपोजिट होना चाहिए, क्योंकि अट्रैक्शन रिपल्जन वाला खेल है। तो नेगेटिव चार्ज हम बात करते हैं तो नेगेटिव चार्ज के अंदर Electric Field लाइंस आ रही होंगी, ठीक है, एंड हो रही होंगी यहां पर Electric Field lines negative charge के अंदर, इसके अंदर। और कहां से आ रही होंगी, कहां से आ रही होंगी, ये Electric Field लाइन जाएगी कहां, ये इंफिनिटी जाएंगी भैया। और ये कहां से आएंगी, ये इंफिनिटी से यहां तक आएंगी। तो पॉजिटिव चार्ज की जो लाइंस होती है वो कहां से कहां जाती है, पॉजिटिव चार्ज से इंफिनिटी पर एंड होती है। शुरू कहां होती है, पॉजिटिव चार्ज पे, और एंड कहां होती है, इंफिनिटी पे, ठीक है। और वही बात करते हैं हम नेगेटिव चार्ज की, तो इंफिनिटी पे शुरू होती है और नेगेटिव चार्ज पे आकर खत्म होती है, ठीक है। बढ़िया बात है, याद रखने, याद रखने वाली बात है, याद रखना, रखना चाहिए हमें इसको। तो एक प्रॉपर्टी हो गई हमारे पास Electric Field लाइंस की कि कहां से शुरू होती है और कहां पर खत्म होती है। अच्छा भाई, अब क्या किया ना इन लोगों ने, क्या किया, ये पॉजिटिव चार्ज जो नेगेटिव चार्ज था ना, इनको पास पास लिया। इनको जैसे ही पास लिया है तो Electric Field लाइन वो धकबका गई, ठीक है। तो उनको पता चला क्या करें भाई, अब क्या करें, अब क्या करें। तो इन्होंने बोला कि अब हम जो इन्फिनिटी तक जा रहे थे हमें कोई इफेक्ट करने वाला नहीं था, दुनिया में सबसे अलग थे, अब ये हमारे पास अलग नहीं है, अब मेरे पास ये आ गया और ये आ गया, ये आ गया, ये आ गया, अब इनके बीच में तकरार होगी, इनके बीच में तकरार होगी तो इनकी Electric Field लाइन चेंज होगी। Electric Field लाइन चेंज कैसे होंगी, या तो फिर से बना लें या इसी में बना लेते हैं, चलो फिर से बनाते हैं, ठीक है, इसको क्यों खराब करें। तो ये पॉजिटिव चार्ज था भाई, ये पॉजिटिव चार्ज आ गया और ये नेगेटिव चार्ज यहां पर आ गया, ठीक है। ये चाहते हैं कि आपस में इनका इंटरेक्शन हो, तो इंटरेक्शन हो तो हमें क्या पढ़ा, हमने पढ़ा है कि पॉजिटिव चार्ज से लाइन शुरू होती है, नेगेटिव चार्ज पे खत्म होती है, ठीक है भाई। तो यहां पर भी ऐसे ही करना पड़ेगा। तो पॉजिटिव चार्ज से लाइन शुरू हो रही है, नेगेटिव चार्ज पे खत्म हो रही है, तो ऐसे भी तो हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है, ऐसे हो सकती है। तो एक लाइन ऐसे बन गई, वो सीधी सीधी। अच्छा, और ये बोल रहा कि इसको ऐसे करके गई, ठीक है, और ये ऐसे करके गई, ठीक है, ऐसे भी जा सकती है, बिल्कुल लाइन ऐसे जा रही थी ऊपर वाली, जो लाइन ऊपर जा रही थी, इधर देखो ये लाइन ऊपर जा रही थी, ये ऊपर जा रही थी, ये दोनों इंटरेक्ट किए और ये ऐसे करके यहाँ बन गई, ठीक है। और आप देखोगे ऊपर वाली लाइन तो इन्फिनिटी जा रही थी, अभी भी इसको एक इन्फिनिटी तो भेज दो, कोई क्या दिक्कत वाली बात है, ठीक है। ये इन्फिनिटी पे जा रही थी, ये भी इन्फिनिटी पे जा रही थी, इधर वाली भी इन्फिनिटी पे चली जाएंगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इधर से भी आप निकाल दो इन्फिनिटी पर, इन्फिनिटी पर इधर से निकाल दो। लेकिन इधर वाली जो लाइन है ना, ये वाली जो लाइन है, ये बीच में इनके बहुत ही गड़बड़ हो जाएगी। अब देखो नेगेटिव चार्ज पे मैं खत्म कर रहा हूं लाइन, इनके बीच में जो है ना वो गड़बड़ हो जाएगी। ये इस तरह से बहुत सारी लाइंस यहां पर इकट्ठी हो जाएंगी और इस तरह से इनके बीच में बन जाएंगी। ये होगा भाई साहब खेल, यहाँ पर इस तरह से खेल बन जाएगा। पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज अगर हम ले लेते हैं तो ये मकड़ी नुमा स्ट्रक्चर हमारे पास दिख जाएगा।
कि ऐसे बन रहा होगा, ठीक है। और Electric Field लाइन जो होंगी वो डिस्टॉर्ट होकर, डिस्टॉर्ट क्या मतलब अपने आप को अरेंज कर लेंगे, अरेंज तरह कर लेंगे कि पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज के बीच में अट्रैक्शन शो हो रहा होगा, ठीक है। वही पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज हो तो भैया क्या होगा, ठीक है। तो पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज हमने बना दिया। अगर पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज हो हमारे पास तो क्या करेंगे भाई, कैसे दिखाएंगे उसको, किस प्रकार से हम करेंगे पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज को, देख लीजिए भाई जल्दी से हम आपको बता देते हैं। पॉजिटिव चार्ज यहाँ लिया हमने और पॉजिटिव चार्ज यहाँ लिया हमने, इनके बीच की जो Electric Field लाइंस कैसी बनेंगी, ये तो इन्फिनिटी जा रही है, इसको तो जाने दो, इसको तो कोई टेंशन नहीं है, इसकी भी जा रही है, इसको भी जाने दो, इसके भी कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, इसकी भी जा रही है, इसको भी जाने दो, और ये भी जा रही है, इसको भी जाने दो, यहाँ से भी निकाल दो, दो चार लाइनें दिखा दो, ठीक है, अच्छा लगता है, ये हमने दिखा दिया। लेकिन इनके बीच की लाइन जो होंगी उनके बीच में तबाही मच जाएगी, वो कोई टेंशन में आ जाएंगी, वो देखेंगे क्या हो गया भैया, ये क्या हो गया, ये पास पास आ रहा है, पास पास आ रहा है, तो ये Electric Field चाहिए, नहीं मेरे पास मत आना, और ये चाहिए नहीं मेरे पास मत आना, तो कैसे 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 होगा, ये हो जाएगी ऐसे, नहीं तुम मेरे पास मत आना, नहीं तुम मेरे पास मत आना, ऐसे करके ये करने लगेंगे, ठीक है। तो ये इधर फील्ड लाइन ऐसे हो जाएगी, आप देखोगे इधर भी ऐसी हो जाएगी, ठीक है, ऐसे भी इधर भी इधर भी ऐसी हो जाएगी, और बना दो, ठीक है, इधर भी ऐसी हो जाएगी, बिल्कुल ये कभी मिलेंगी नहीं, कहाँ मिलेंगे कह सकते हैं कि इन्फिनिटी मिलेंगी, लेकिन कहीं नहीं मिलेंगी, ठीक है। तो इस तरह से ये लाइंस मिल जाएंगी और ये थ्री डी में बन रहा होगा, ये इफेक्ट थ्री डी में हो रहा होगा, इसको देखो आप सोचो जरा थ्री डी में हो रहा होगा, इधर भी इधर भी इधर भी इधर भी, सब जगह ये इफेक्ट हो रहा होगा। तो इसको आप देख सकते हो आसानी से कि ऐसे हम Electric Field लाइंस को बनाते हैं, ठीक है। ऐसे हम दिखाते हैं positive positive charge, positive negative charge के बीच में Electric Field लाइंस होती है। अच्छा, अब चार्ज जो होता है ना, चार्ज जरूरी थोड़ी हो क्या पॉइंट चार्ज ही हो हमारे पास, जरूरी तो है नहीं पॉजिटिव पॉजिटिव हमारे पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज हो और पॉइंट चार्ज ही हो, ठीक है, ये जरूरी थोड़ी। चार्ज तो हो सकता है कि बिल्कुल कंटिन्यूस रखा हो कहीं पर, है ना, ऐसा हो सकता है। पानी जब भरते हो आप तो जरूरी थोड़ी पानी की बूंदें अलग अलग हों, पानी की डॉट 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 आप रख दो, ऐसा भी हो सकता है पानी एक साथ रखा हो कहीं पर, किसी टंकी में रखा हो तो चार्ज भी वैसे हो सकता है, तो चार्ज हो सकता है वो एक साथ भी रखा हो सकता है। तो हम मान लेते हैं कि चार्ज जो होता है ना, इसको चार्ज को डिस्ट्रीब्यूट करने के तीन तरीके हैं। चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है। तो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब होता है कि चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ रहे हैं तो कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की मैं बात कर रहा हूं। तो कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, तो कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, पहला होता है हमारे पास linear charge distribution, linear charge distribution, ठीक है, और दूसरा होता है आपका superficial charge distribution, superficial charge distribution, और तीसरा होता है आपका वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। क्या होता है, वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन।
तो इनका मतलब क्या हुआ, लीनियर चार्ज का मतलब क्या हुआ, सुपरफिशियल चार्ज का मतलब क्या हुआ, और वॉल्यूम चार्ज का मतलब क्या हुआ, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी का मतलब क्या हुआ है। चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन या चार्ज डेंसिटी आप इनको बोल सकते हैं। लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, अच्छा लीनियर की बात कर लेते हैं। मान लीजिए मेरे पास एक बहुत पतली सी, बहुत ही पतली सी रॉड है, बहुत ही पतली सी रॉड है और इस पर हर जगह पर चार्ज रखा हुआ है, plus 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 plus, बिल्कुल जगह नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल खड़े रहने की जगह नहीं है, तो ऐसी हालत हो रही है, ठीक है, ऐसी हालत है बिल्कुल खड़े रहने की जगह नहीं है हमारे पास। तो इतना चार्ज यहाँ पर लगा हुआ है, वो कंटिन्यूस चार्ज है, तो इसको हम बोलते हैं कंटिन्यूस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, जो कि लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होता है। और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं लैम्डा से। क्या लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं? जितना चार्ज है और उसकी लेंथ से अगर मैं डिवाइड कर दूं तो ये मुझे लैम्डा मिल जाता है क्यू बाय एल, मुझे लैम्डा मिल जाता है क्यू बाय जितने चार्ज है उसको अगर मैं उसकी लेंथ से डिवाइड कर दूं तो मुझे क्यू बाय एल मिल जाता है। वहीं मैं बात करता हूं एरियल चार्ज या सुपरफिशियल चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की, ठीक है। अगर किसी एरिया में देखते हैं, मान लीजिए मेरे पास ये एक शीट है, इस शीट पे सब जगह पर चार्ज रखा है, पॉजिटिव नेगेटिव कोई सा भी हो सकता है, लेकिन खड़े रहने की जगह नहीं है, ऐसा चार्ज है, ठीक है। इतना चार्ज मेरे पास सब जगह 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 रखा है और इस शीट का एरिया जो है वो ए के बराबर है। कितना है? ए के बराबर है। और मैं बोलता हूं कि बताइए कितना इसका चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होगा, तो आप बोलेंगे सिग्मा होगा। सिग्मा किसके बराबर होगा? चार्ज अगर इस पर क्यू है, एरिया इसका ए है, तो इतना होगा। और बोलते हैं आपके बताइए वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी, तो वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी आप बोलते थे कि आपके पास कोई भी बॉडी है, ऐसे मान लीजिए मैंने यहाँ क्यूब बनाया, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इस क्यूब में हर जगह पर हर जगह पर हर जगह पर हर जगह पर चार्ज ही चार्ज है, चार्ज ही चार्ज है, चार्ज ही चार्ज है। तो रो किसके बराबर होगा? रो होगा आपका क्यू बाय ए के बराबर, क्यू बाय वी के बराबर हो जाएगा, जहां पे वी क्या है, इसकी वॉल्यूम है, वी क्या है, इसका वॉल्यूम है। इस तरह से हम चार्ज डेंसिटी की बात करते हैं, ठीक है। तो ये क्यों बताया मैंने आपको अभी, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप Electric Field लाइंस ड्रॉ करें, Electric Field लाइंस ड्रॉ करें कुछ इस तरह से। मान लीजिए कि मेरे पास कोई एक रॉड है, मेरे पास एक रॉड है, ठीक है, वो इस तरह से रखी हुई है, पॉजिटिव चार्ज ले लें, नेगेटिव चार्ज ले लेते हैं, नेगेटिव चार्ज है इसके रॉड के ऊपर, ठीक है, ये नेगेटिव चार्ज है इस रॉड के ऊपर, सब जगह नेगेटिव चार्ज है इस रॉड पे, और यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज यानी यहाँ पर रखा है। इन दोनों की वजह से आपको बताना है कि Electric Field लाइंस कैसी बनेंगी, कैसी Electric Field लाइंस बन रही होंगी। तो आप जानते हो कि Electric Field लाइंस पॉजिटिव से शुरू होती हैं और नेगेटिव तक जाती हैं, पॉजिटिव से शुरू होती हैं, नेगेटिव तक जाती हैं, बाकी जहां नहीं जाती हैं तो वहां इंफिनिटी जाती हैं, जहां नहीं जाती हैं तो वहां इंफिनिटी जाती है। ये बना दिया। अब यहां की हमें बात करनी है तो पॉजिटिव से नेगेटिव कैसे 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 ऐसे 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 ये यहां पर बन जाएंगे, ठीक है। इसमें क्या सिखाना है आपको, आपको सिखाना यह है कि Electric Field लाइंस जो होंगी वो अगर किसी कंडक्टर पर फॉल हो रही हैं या कहीं फॉल हो रही हैं तो वो हमेशा परपेंडिकुलरली फॉल होंगी। कहां होंगी? परपेंडिकुलरली फॉल होंगी। तो आप लिख सकते हो electric field lines, electric field lines, electric field lines end और originate, end और originate एंड और originate perpendicularly, perpendicularly, ठीक है, on the conductor surface, on the metal surface, ये आप ऐसे समझ सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया यहां पर कैसे होता है। अच्छा, और ये जो Electric Field लाइंस होती हैं कि ये never make close loops, they never make close loops, ये कभी भी क्लोज लूप्स नहीं बनाती हैं, ठीक है, कभी भी क्लोज लूप्स नहीं बनाती हैं। और तीसरी बात जो हमें पता होना चाहिए Electric Field लाइंस के बारे में, इनको आप एज प्रॉपर्टीज याद रख सकते हो, properties of electric field lines आप याद रख सकते हो कि ये कभी भी इंटर, इंटरसेक्ट नहीं कर सकती, they never intersect, never intersect, कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करती हैं, ठीक है, कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करती हैं। मतलब अगर मान लीजिए होता क्या है बेसिकली कि ये जो आ, ये जो चार्जेस हैं इनके बीच में Electric Field कुछ इस, इस तरह से है, कुछ इस तरह से इनके बीच में Electric Field है, ठीक है। और मैं मानता हूं कि Electric Field यहां से इसको कट कर रही है, यहां पर इसको इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है। तो अगर मैं इस लाइन पर एक पॉजिटिव टेस्ट चार्ज चलाता, एक टेस्ट चार्ज चलाता हूं, तो ये टेस्ट चार्ज कुछ इस तरह से इस लाइन को फॉलो करेगा, इस लाइन को फॉलो करेगा, इस पाथ को फॉलो करेगा। Electric Field लाइंस को हम ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए एक छोटा सा चार्ज मैं रख दे यहाँ पर, तो वो ये लाइन फॉलो करेगा, यहाँ पर, यहाँ पर ये लाइन फॉलो करेगा। लेकिन जब वो यहाँ पहुंचेगा, जब वो यहाँ पहुंच जाएगा तो उसके पास दो रास्ते होंगे जाने के, या तो एक रास्ता ये होगा या एक रास्ता ये होगा, टेंजेंशियल डायरेक्शन में चलेगा, एक रास्ता ये होगा और एक रास्ता ये होगा, ठीक है। तो वो कौन सा रास्ता लेगा, तो वो कंफ्यूज हो जाएगा कौन सा रास्ता लूं। तो ऐसा कभी नहीं हो सकता कि Electric Field लाइंस जो हो वो आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट करें, ठीक है। तो ऐसा कभी पॉसिबल नहीं है कि Electric Field लाइंस आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट करें, क्योंकि यहां पर इस पॉइंट पर दो डायरेक्शन मिल जाएंगे हमें Electric Field लाइन के। Electric Field का डायरेक्शन क्या होता है, उस पॉइंट पर हम टेंजेंट ड्रॉ करते हैं और जिस पॉइंट टेंजेंट जिस डायरेक्शन में डायरेक्ट कर रहा होता है वो उस Electric Field का लाइन का उस पॉइंट का उस, उस, उस मूवमेंट का डायरेक्शन होता है। तो यहां पर आप देख सकते हो दो डायरेक्शन है और एक ही पॉइंट के एक ही चीज के दो डायरेक्शन पॉसिबल नहीं है। तो हम कह सकते हैं Electric Field लाइन जो होती है वो आपस में एक दूसरे को कभी भी इंटरसेक्ट नहीं कर सकती हैं। और दूसरी प्रॉपर्टी और क्या पढ़ी हमने, नेवर इंटरसेक्ट एंड और originate perpendicularly to the conductor, और ये नेवर इंटरसेक्ट और नेवर मेक क्लोज लूप्स, ये हमें पता चलता है, ठीक है। ये कभी क्लोज लूप्स भी नहीं बनाती है, ठीक है। चलिए, तो ये चीज हमने देखी है Electric Field लाइंस के बारे में, और हम अब आगे चलते हैं और आगे देखते हैं क्या आगे बात करते हैं हम कुछ और जो कि है हमारे लिए क्या है, फ्लक्स, ठीक है। फ्लक्स के ऊपर हम बात करते हैं। फ्लक्स क्या होता है भाई, फ्लक्स का मतलब क्या होता है। Electric Field लाइंस से हम फ्लक्स पर आ गए हैं, फ्लक्स का मतलब समझते हैं। फ्लक्स का मतलब क्या होता है भाई, फ्लक्स क्या चीज है, फ्लक्स क्या बला है।
ठीक है, अब Electric Field लाइंस पे खूब चर्चा हो गई भैया, साइंटिस्ट ने खूब चर्चा कर ली और किसी दिन उनके दिमाग में आया कि भैया बताओ ये एरिया मैं आपको दे दूं, मान लो इतना सा एरिया है, बताओ कितनी Electric Field लाइंस निकल रही हैं इसके अंदर से। ठीक है, तो बाकी लोगों ने सोचा यार Electric Field लाइन कैसे काउंट करी जाए, यार Electric Field Field line count करना तो बहुत ही मुश्किल काम है, इसको कैसे काउंट कर सकते हैं। तो उन्होंने बोला कि नहीं, इसको काउंट करना पॉसिबल नहीं है, ऐसे काउंट करना पॉसिबल नहीं। तो फिर उनके दिमाग में आया कि चलो एक काम करते हैं, एक ऐसी चीज़ बना लेते हैं जो कि Electric Field लाइंस को डिफाइन कर सके कि कितने एरिया से कितनी Electric Field लाइन निकल रही है। तो उन्होंने क्या डिफाइन किया, फ्लक्स को उन्होंने डिफाइन किया। तो फ्लक्स उन्होंने क्या डिफाइन किया कि किसी किसी भी एरिया से कितनी Electric Field लाइंस निकल रही हैं उसका नंबर, उसका नंबर जो होगा दैट वुड बी फ्लक्स। तो फ्लक्स को हम क्या लिखेंगे, number of electric field lines, number of electric field lines, number of electric field lines passing through, passing through a area, passing through a area, an area. ठीक है, इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे फ्लक्स। और इसको हम रिप्रेजेंट किससे करते हैं, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं फाई से। कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, फाई से। तो ये फ्लक्स को फाई से रिप्रेजेंट कर दिया भैया हमने। तो बोला गया भैया फाई की यूनिट क्या होगी, फ्लक्स की यूनिट क्या होगी, पूछा कि फाई फाई की यूनिट, फाई की यूनिट बताने के लिए आपको पता होना चाहिए कि फाई होता क्या है, फाई का मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन क्या है। तो फाई का मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन बताया लोगों ने कि हमने जो डिफाइन किया है ना फाई को, वो इस तरह डिफाइन किया है कि फाई जो होता है वो ई डॉट डी ए के बराबर होता है, ई डॉट डी ए के बराबर होता है, इनके डॉट प्रोडक्ट के बराबर होता है। कि भैया ये क्या बात हुई, ये क्या बला है, ये कहाँ से आप ले आए, ई डॉट डी ए के बराबर होता है, तो क्यों नहीं ला सकते, बिल्कुल ला सकते हैं, हम कैसे ला सकते हैं, सो कहाँ पे क्यों क्यों लिया है। तो उन्होंने बना दिया एक एरिया, एक ऐसे ही कोई भी एरिया बना दिया, कोई भी चीज़ ले ली यहाँ पर, एक कोई भी शीट ले ली ऐसी रैंडम, और बोला कि यहां से कोई Electric Field निकल रही है जिसका वैल्यू ई है, यहां से Electric Field निकल रही है जिसका वैल्यू ई है। ठीक है, एक बार फिर से बना लेते हैं ताकि अच्छे से हमें समझ में आए। ठीक है, Electric Field कुछ ऐसे है, यहां से Electric Field निकल रही है जिसका वैल्यू ई है, और ये हमने एरिया बना लिया। ठीक है, ये इस तरह से है, जैसे कि ये मेरा डस्टर अगर है तो ये एरिया है और Electric Field कुछ इस तरह से इसको काट रही है, कुछ इस तरह से टेढ़ी काट रही है। ठीक है, इसको काट रही है। ठीक है, तो जितनी Electric Field लाइंस काटेंगी इस एरिया को, उसको मैं क्या बोलूंगा, उसको मैं बोलूंगा इसका फ्लक्स। तो कौन सी फील्ड लाइन काटेगी भैया, तो हम कहेंगे कि यहां पर ये ई है, ये ई है, ये इसका वैल्यू तो ई है। एरिया की बात करें तो एरिया क्या होता है, एरिया तो स्केलर क्वांटिटी होता है। नहीं भैया, एरिया एक वेक्टर क्वांटिटी होता है, एरिया एक वेक्टर क्वांटिटी होता है। अगर आपके मन में कहीं से कहीं तक कंफ्यूजन था तो आपको याद रखना है, एरिया एक वेक्टर क्वांटिटी होता है, वेक्टर एरिया स्केलर क्वांटिटी नहीं होता है। अगर वेक्टर क्वांटिटी होता है तो इसका डायरेक्शन किधर होता है, एरिया का डायरेक्शन किधर होता है? तो ये जो बोर्ड है इसके इससे एग्जांपल समझते हैं कि अगर ये मेरा बोर्ड है और ये इसका एरिया है, ये एरिया है इसकी लेंथ इनटू ब्रेड्थ, तो इस एरिया का जो डायरेक्शन होगा वो या तो इससे परपेंडिकुलर, या तो परपेंडिकुलरली बाहर होगा या अंदर की तरफ होगा। मतलब इस प्लेन के परपेंडिकुलर वाला डायरेक्शन जो होगा वो इसका डायरेक्शन दिखा रहा होगा। ठीक है, इसको हम कैसे बताएंगे वो बाहर वाला होगा कि अंदर वाला होगा? जो आपकी इच्छा करे वो ले लो, जो क्वेश्चन के अंदर आपको समझ में आता है आप उसको ले लो, जो आपको लगता है क्वेश्चन के अंदर आपको आसान रहेगा आप उसको ले लो। मेरे लिए इस एरिया वेक्टर का डायरेक्शन यहां पर क्या हो जाएगा, आप इसको देखेंगे कि इस तरह से रखा है तो एरिया वेक्टर का डायरेक्शन मैं मान लेता हूं कुछ इस तरफ आ रहा है, ठीक, कुछ इस तरफ आ रहा है, और मैं इसको बोलता हूं डी ए। मैंने छोटा सा एलिमेंट यहां पर माना है, इस छोटे से एलिमेंट का जो डायरेक्शन माना है मैंने वो इसको इधर डी ए करके माना है, और मुझे पता करना है कि इस डी ए से कितना फ्लक्स निकल रहा है, इस डी ए से कितना फ्लक्स निकल रहा है। तो आप देखोगे कि इस ई का मान लेते हैं इनके बीच में एंगल है थीटा, तो ये एक कंपोनेंट इधर आएगा ई का, ई कॉस थीटा, ठीक है, और एक कंपोनेंट इधर आएगा ई साइन थीटा। तो ई कॉस थीटा वाला कंपोनेंट जो है वही इस डीए को काट पा रहा होगा। इसको अगर हम ऐसे देखें तो ई का कंपोनेंट, ये कॉस थीटा वाला कंपोनेंट जो है ये ऐसे ही ई और कॉस थीटा कंपोनेंट को काट पा रहा होगा, और साइन थीटा वाला थीटा वाला कंपोनेंट तो यूं होगा। साइन थीटा वाला कंपोनेंट को सभी जीवन में नहीं काट सकता, तो ये साइन थीटा वाला कंपोनेंट हमारे किसी काम का नहीं है। तो फ्लक्स जो होगा, फ्लक्स जो होगा कि कितनी Electric Field लाइंस इस एरिया को काट पा रही हैं उसके बराबर होगा, और ये तो भैया E A cos theta E dot D A के बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो फ्लक्स हमें मिला किसके बराबर, ई डॉट डी ए के बराबर मिला। और फ्लक्स एक स्केलर क्वांटिटी है। क्या है? स्केलर क्वांटिटी है। दो वेक्टर्स के, दो वेक्टर्स के डॉट प्रोडक्ट प्रोडक्ट से हमें मिल रही है, तो जो फ्लक्स है वो एक स्केलर क्वांटिटी हमारे पास है। फ्लक्स क्या है? एक स्केलर क्वांटिटी है, और इसको हमने कैसे डिफाइन किया, ई डॉट ए, आप लिख सकते हो E dot D A, E dot D A, flux is equal to E dot D A. ठीक है, अच्छा ये मैंने लिखा है यहाँ पर, बेसिकली यहाँ पर इंटीग्रेशन मुझे लगा देना चाहिए था एक अच्छे बच्चों की तरह, यहाँ पर लगा दिया था मैंने, यहाँ नहीं लगाया। इंटीग्रेशन इसलिए लगाया क्योंकि मैं पूरे फ्लक्स की बात कर रहा हूँ, तो फ्लक्स जो होगा वो ई डॉट डी ए के बराबर होगा, और यहाँ पर अच्छे बच्चों की तरह वेक्टर साइन भी हम लगा देंगे। ठीक है, तो ये फ्लक्स के बारे में हमें समझ में आया कि फ्लक्स क्या होता है। अच्छा, यूनिट की हम इसकी बात कर रहे थे, यूनिट क्या होती है, तो यूनिट क्या हो गया आप देख सकते हो, हमें फॉर्मूला पता चल गया। ई की यूनिट क्या होती है, वोल्ट पर मीटर, और एरिया की यूनिट क्या होती है, मीटर स्क्वायर, तो इसकी क्या यूनिट हो जाएगी, वोल्ट मीटर। फ्लक्स यूनिट क्या हो जाएगी, वोल्ट मीटर इसकी यूनिट हो जाएगी। इसको आपको याद रख सकते हो, आप याद कर रखना, आप वैसे उसको कभी भी निकाल सकते हो, वोल्ट मीटर इसकी यूनिट हो जाएगी। तो हमने ये फ्लक्स के बारे में चर्चा करी। अच्छा, अब गॉस आए भैया सीन में, गॉस को पता चला कि फ्लक्स नाम की कोई नई चीज आई है।
मार्केट में फ्लक्स नाम की कोई नई चीज आई है, गॉस को पता चला, तो गॉस ने कहा कि नई चीज जो है भैया इसके ऊपर हमें काम करना है और कुछ नया करके दिखाना है नई चीज के ऊपर। बहुत कमी से नई चीज आती है जिस पर हम एक्सपेरिमेंट कर पाते हैं, तो उन्होंने गॉस ने पकड़ लिया इसको और बोला कि फ्लक्स के ऊपर चर्चा करेंगे। ठीक है, क्या बोला उन्होंने फ्लक्स के ऊपर चर्चा करके, क्या बोला उन्होंने? बोला कि हम जो एक है एक नियम देंगे जिसको आप दुनिया में गॉस के नियम के नाम से जानेंगे, ठीक है, और इंग्लिश में गॉस लॉ के नाम से जानेंगे। लॉ है, कोई प्रूफ नहीं है, कुछ हम इसको प्रूफ नहीं करेंगे, लॉ का कोई प्रूफ नहीं होता, जैसे कूलम लॉ का नहीं है वैसे गॉस लॉ का भी नहीं है। इन्होंने कहा कि जो फ्लक्स होता है, जो फ्लक्स होता है किसी भी एरिया से जो फ्लक्स निकल रहा है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कि उसके अंदर कितना चार्ज है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कि उसके अंदर कितना चार्ज है। या उन्होंने बोला कि जो फ्लक्स होता है वो one by epsilon naught times होता है कि उस एरिया में, उस जगह में, उस क्षेत्र में कितना चार्ज रखा हुआ है। उन्होंने ये बहुत ही बोल्डली ये बात बोली कि फाई जो होता है वो Q in by epsilon naught के बराबर होता है, फाई जो होता है वो Q N by epsilon naught के बराबर होता है। ठीक है भाई, हाँ भाई बिल्कुल अच्छी बात है। तो फिर क्या हुआ, फिर उन्होंने लगा यार हमें तो पता है कि फ्लक्स तो ई डॉट डी ए के बराबर होता है, ई डॉट डी ए के बराबर भी फ्लक्स होता है। तो लोगों ने कहा कि ठीक है, तो आप इसको ऐसे भी प्रूव करके बताइए कि ऐसा होता है। बिल्कुल उन्होंने कहा कर देंगे, बिल्कुल कोई टेंशन वाली बात हमें नहीं है। ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, लोगों ने क्या किया, लोगों ने बोला कि देखो भाई ऐसा है कि यहां पर चार्ज रखा है Q1, यहां पर चार्ज रखा है Q2 और यहां पर चार्ज रखा है Q3। ठीक है, और आपको बताना है कि ये जो मैंने एरिया मार्क कर दिया है, किसी महानुभाव ने ऐसा किया कि इन्होंने एक एरिया मार्क कर दिया और उन्होंने कहा कि इसके अंदर से जो फ्लक्स निकल रहा होगा वो Q in by epsilon naught के बराबर होगा। ठीक है, तो उन्होंने कहा ठीक है बिल्कुल आएगा, लेकिन ये कैलकुलेट करने पर बहुत ही गड़बड़ हो गई। उन्होंने कहा यार Electric Field तो Q1 Q2 की Electric Field ले रहे हैं तो हो ही नहीं रहा, वो बिल्कुल, आ, बिल्कुल बैठ ही नहीं रहा है, बिल्कुल मैथमेटिक्स ही नहीं बैठ रही है, तो ऐसा उन्होंने ऐसा क्या हो गया इसके अंदर। तो फिर उन्होंने गॉस ने बोला कि आप जो कर रहे हैं मैंने वो कहा ही नहीं है, मैंने कहा है कि ई डॉट डी ए जो है वो Q N by epsilon naught के बराबर होगा और यहां पर Electric Field जो होगी वो जितने भी चार्ज प्रेजेंट हैं यहां पर उन सब की Electric Field होगी, जितने भी चार्ज प्रेजेंट है यहां पर उन सब की Electric Field होगी। तो अगर मैं पता कर रहा हूं कि इस एरिया में कितनी Electric Field, इस एरिया से कितनी Electric Field होगी, कितना फ्लक्स होगा, तो उसमें इसकी वजह से भी Electric Field आएगी, इंक्लूड होगी, इसकी वजह से भी Electric Field इंक्लूड होगी और इसकी वजह से भी Electric Field इंक्लूड होगी, तीनों की वजह से Electric Field होगी। लेकिन चार्ज हम वही लेंगे जो कि सरफेस के अंदर क्लोज सरफेस में बंद है, और उस सरफेस को उन्होंने नाम दिया गॉसियन सरफेस। क्या नाम दिया? Gaussian surface. डरने की जरूरत नहीं है, नाम है, नाम से घबराते नहीं है, ठीक है, गॉसियन सरफेस।
क्या है? गॉसियन सरफेस। को नाम क्या दिया इन्होंने? गॉसियन सरफेस इन्होंने इसको नाम दिया है। बहुत ही अच्छी बात है भैया, गॉसियन सरफेस इन्होंने इसको नाम दे दिया है और बोला है कि Electric Field तो सारे चार्ज की वजह से और सिर्फ चार्ज वो लेना है जो कि सरफेस के अंदर बंद हो। तो भैया अच्छी बात है, हमारे पास फॉर्मूला बन गया E dot D is equals to Q N by epsilon naught. Integration का साइन बार मैं भूल रहा हूं तो आपको खुद को लगा लेना है। E dot D is equals to Q N by epsilon naught के बराबर हमारे पास आ गया। ठीक है, तो बहुत खुशी खुशी इन्होंने गॉस ने अपना नियम दिया और गॉस ने नियम देकर बहुत ही खुशी खुशी से हमसे सवाल पूछने की कोशिश फिर करी। ठीक है, तो ये गॉस लॉ है, इसके ऊपर बहुत क्वेश्चन आपको मिलेंगे देखने को कि क्या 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 इसके ऊपर क्वेश्चन बनते हैं, कैसे कैसे आते हैं। ठीक है, ये हम प्रैक्टिस वाले सेशन में करेंगे। अभी हम देख रहे हैं कि हमें क्या क्या आना चाहिए, उस पर हमें चर्चा करनी है बस। अभी एप्लीकेशंस ऑफ गॉस लॉ पे बात करते हैं और देखते हैं कि कैसे हम Electric Field निकाल सकते हैं अलग अलग शेप्स की, अलग अलग कंडक्टर्स की कैसे हम Electric Field निकाल सकते हैं। तो एप्लीकेशंस ऑफ गॉस लॉ में देखते हैं जो जो भी हमारे सिलेबस में है उन सबको एक बार डिराइव करके देख लेते हैं। तो क्या क्या है भाई, सबसे पहले तो हम पॉइंट चार्ज से स्टार्ट करते हैं। Electric field of point charge by Gauss law. Gauss law से हम पॉइंट चार्ज की Electric Field निकालने का कोशिश करेंगे। ठीक है, तो हमारे पास क्या है, हम मान लेते हैं एक पॉइंट चार्ज हमारे पास जो कि क्यू है और बोलते हैं कि इसके चारों तरफ, इसके चारों तरफ एक हमने गॉसियन सरफेस मान लिया है। क्या मान लिया है? गॉसियन सरफेस, जो कि कितनी दूरी पर है? एक गॉसियन सरफेस इससे आर दूरी पर है, इससे आर दूरी पर है। इस गॉसियन सरफेस पे मैं एक छोटा सा एरिया एलिमेंट लेता हूं, ये एक छोटा सा एरिया एलिमेंट लेता हूं जिसको मैं बोलता हूं डीए। कितना है इसका एलिमेंट का एरिया? डीए। ठीक है, और ये कितनी दूरी पर है? आर दूरी पर है। मतलब ये इस क्यू चार्ज के आसपास एक spherical structure, spherical Gaussian surface बन गया होगा। इसका गॉसियन सरफेस कैसा बनता है? स्फेरिकल गॉसियन सरफेस इसका बन जाता है। तो हम बाय गॉस लॉ अगर लिखें तो क्यू ई डॉट डी ए जो होगा वो Q in by epsilon naught के बराबर होगा, Q in by epsilon naught के बराबर होगा। क्यू इनक्लोज बटे एप्सिलॉन नॉट, इनक्लोज जितना चार्ज इसके अंदर इनक्लोज्ड है, इस एरिया के अंदर, इस सरफेस के अंदर इनक्लोज्ड है। तो आप देख सकते हो कि यहां से ई तो ई तो है, ई तो हमें निकालना है, तो ई तो आप देखोगे यहां पर ई आएगा, इसका वैल्यू इधर आएगा ई, और इधर भी, इधर भी, इधर, इधर भी, इधर भी, सबके जगह पर ई का वैल्यू जो होगा वो इस तरह आ रहा होगा, एरिया के साथ कितना एंगल बना रहा होगा, जीरो डिग्री का एंगल बना रहा होगा। तो E dot D A cos theta, cos zero का वैल्यू हम रखेंगे वन के बराबर आएगा, वो ई डॉट ए के बराबर होगा। ई कांस्टेंट है इसके अंदर, हम देख सकते हैं कि ई का वैल्यू जो आएगा वो कांस्टेंट के बराबर आएगा और D A is equal to Q in by epsilon naught के बराबर आएगा। और क्यू इन यहां से क्या आएगा, आप देखोगे गॉसियन सरफेस के अंदर कितना चार्ज है, क्यू के बराबर है अपॉन एप्सिलॉन नॉट। अब इसका मुझे एरिया लिख लेना चाहिए, तो इस गॉसियन सरफेस का एरिया कितना होगा, four pi r square equals to Q by epsilon naught. आप देखोगे ई जो होगा वो किसके बराबर आ जाओ आ रहा होगा, ये आ रहा होगा Q by one by four pi epsilon naught R square, ठीक है। तो ये K Q by R square के बराबर हमारे पास आ जाएगा। क्यू का जो वैल्यू होता है one by four pi epsilon naught के बराबर भी होता है, ठीक है। ये चीज हमने स्टार्टिंग में आपको मैंने नहीं बताई, लेकिन बहुत बेसिक चीजें इसमें बताने लायक कुछ था नहीं। ये बात करी हमने किसकी, पॉइंट चार्ज की। पॉइंट चार्ज की तरह ही हम स्फेरिकल सरफेसेस को प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। स्फेरिकल, स्फेरिकल, अ, जो हमारे पास सरफेसेस होती हैं, जो कंडक्टर, स्फेरिकल कंडक्टर होते हैं, शेल होता है, उसको हम प्रूव कर सकते हैं, लेकिन ये आपके सिलेबस से अभी इस बार के लिए हटा दिया गया है, ठीक है। तो मैं कवर नहीं कर रहा हूं, लेकिन बिल्कुल बहुत सेम है, बहुत सिमिलर है। यहां पर आपको एक पॉइंट चार्ज की जगह पर एक शेल ले लेना है, ठीक है। शेल पे आपको चार्ज क्यू मान लेना है, वही चीजें आपको करके करना है, ठीक है। चलिए हम आगे चलते हैं, हम देखते हैं electric field due to a line charge density. एक लाइन चार्ज डेंसिटी की वजह से क्या Electric Field आने वाली है, इसको हम देख सकते हैं। क्या क्या कर सकते हैं हम इसके अंदर, electric field due to a line charge. ये हमारा लाइन चार्ज है, ठीक है। इसके ऊपर लेमडा है charge density, lambda equals to Q by L होता है, ठीक है, ये हम जानते हैं। इसकी वजह से हम पता करेंगे कि कितना Electric Field बनेगा, कहां पर, इससे आर डिस्टेंस पर, इससे आर दूरी पर कितना Electric Field आने वाला है, ठीक है। तो हम मानते हैं कि जो गॉसियन सरफेस है वो कुछ इस तरह से गॉसियन सरफेस बन रही है, कुछ इस तरह से एक सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस हमने माना है कि एक सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस यहां से बन रही है, ठीक है, जो कि इस वायर, इस रॉड से कुछ आर डिस्टेंस पर है। कितने डिस्टेंस पर है, आर डिस्टेंस पर ये है, ठीक है। तो इसका जो रेडियस होगा वो कितना होगा, ये रेडियस इसका आर होगा, ये रेडियस इसका आर होगा। मैं मान लेता हूं कि इसकी लेंथ जो है वो एल के बराबर है, यहां पर जो मैंने एल लिया है वही होगा, ठीक है, एल के बराबर है, ये हमें पता चल जाएगा यहां से। अच्छा, हम क्या लगाएंगे, हम लगाएंगे वही E dot D is equals to Q N by epsilon naught, E dot D is equals to Q enclosed by epsilon naught. तो ई कितना होगा, इंटीग्रेशन लगाएं भाई, ई तो निकालना है हम, ई को बाहर ले लो, ठीक है। अब ई कहां कहां आएगा देख सकते हैं हम, यहां से आप देखोगे कि Electric Field जो होगी वो इसकी इस तरफ आएगी, इसकी Electric Field इस तरफ आएगी क्योंकि पॉजिटिव चार्ज हमने माना है। इधर आप देखोगे Electric Field कुछ इस तरफ आएगी, ठीक है, यहाँ पे यहाँ Electric Field इस तरफ आएगी और यहाँ Electric Field इस तरफ आएगी, ठीक है। अरे ऐसे कैसे आएगी, यहाँ भी Electric Field इधर आएगी और यहाँ भी Electric Field इधर आएगी। ये जो एरिया वेक्टर होगा, बेसिकली मैंने एरिया वेक्टर बना दिया गलती से, ये एरिया वेक्टर इधर होगा यहाँ पर, और इसका एरिया वेक्टर देखता हूँ, छोटा सा एरिया मैं यहाँ पर कंसीडर करता हूँ तो इसका एरिया वेक्टर इधर आएगा, और इसका अगर कंसीडर करता हूँ तो इसका एरिया वेक्टर इधर आएगा। तो ये कर्व सरफेस जो है यहाँ पर आप देख सकते हो कि ई और डी ए के बीच में जो एंगल है वो जीरो डिग्री के बराबर है, और वहीं यहाँ पे जो एंगल है ई डॉट डी ए के बारे में, बारे में बीच में जो एंगल है वो 90 डिग्री के बराबर है, तो कॉस 90 जीरो होता है। तो ये वाला जो फ्लक्स है, इधर से जो फ्लक्स, इन, इन सरफेस जो फ्लक्स होगा वो कोई काम का हमारे पास नहीं है। हमारे पास जो सिर्फ कर्व्ड सरफेस से फ्लक्स होगा वो काम का है, जो कि E डॉट डी ए के बराबर होता है। तो ई तो कांस्टेंट है, इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। डी ए, डी ए को हम इंटीग्रेट करेंगे, एंगल जीरो है इसलिए मैंने कॉस जीरो वन रख दिया है, क्यू इनक्लोज बटे एप्सिलॉन नॉट मैं यहाँ पर लिख सकता हूं। तो आप देखोगे E dot D A, D A क्या है यहाँ पर, इसका देखिए अगर हम कितना होता है एरिया सिलेंडर का, two pi R L, two pi R L, वो क्यू एन कितना आ जाएगा, क्यू एन आपके पास हो जाएगा lambda into L upon epsilon naught. Lambda L कैसे है देखेंगे तो लेमडा की वैल्यू आप देखोगे चार्ज की क्या वैल्यू कितनी है, क्यू इनक्लोज, तो क्यू इनक्लोज यहाँ से लेमडा एल के बराबर आ जाएगा। तो ये एल से एल यहाँ से कटेगा, देखेंगे तो हम यहाँ से, तो ई का वैल्यू कितना आ जाएगा, lambda by two pi epsilon naught into R. तो ये टू के लेमडा बाय are, इसको इस फॉर्म में आप याद रखते हो, ये फॉर्मूला आपने सुना भी होगा, ये इस तरह से गॉस लॉ से प्रूव किया जाता है, ठीक है। तो ये चीज हमें यहां से समझ में आई। एक और है हमारे पास शीट, कि एक शीट की वजह से कितना <clears throat> Electric Field होता है, उसको भी हम देख लेते हैं जल्दी से खटाक से, है ना, और फिर आगे बढ़ते हैं चीजों को लेकर। तो शीट की वजह से क्या होता है देख लेते हैं। तो शीट को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इस तरह से एक शीट मानेंगे हम अपनी, ठीक है, और एक गॉसियन सरफेस हम लेंगे, गॉसियन सरफेस लेते हैं अभी, ठीक है। इस तरह से हम एक सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस मान लेते हैं। ये हमारे पास एक सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस है, इसको हम इस तरह से इस गॉसियन सरफेस को मान लेते हैं। ये गॉसियन सरफेस हमने मान ली है। अगर मान लें हम कि इसका जो चार्ज डेंसिटी है वो सिग्मा है और sigma equals to Q by A के बराबर हो, ठीक है, तो क्यू किसके बराबर आ जाएगा, सिग्मा ए के बराबर हमारे पास आ जाएगा यहाँ से, ठीक है। अच्छा, मैं मान लेता हूं कि ये जो मेरे पास जो मैंने सरफेस लिया है, इसका इसका जो एरिया है वो ए के बराबर है, ठीक है, इसका एरिया ए के बराबर है, ठीक है। आप देखोगे Electric Field जो होगी शीट की वजह से, वो इस ऐसे रखी है शीट, यहां पर Electric Field इस तरफ आ रही होगी और इधर Electric Field कुछ इस तरफ आ रही होगी, ठीक है। और सॉरी सही से बनाए, इधर Electric Field इस तरफ आ रही होगी, ठीक है। अच्छा, और एरिया वेक्टर की बात करता हूं तो ये एरिया वेक्टर इधर होगा, ये ई बनाया है मैंने, ए बनाया है, और ये ई बनाया है और ये ए बनाया है, ये एरिया वेक्टर इधर होगा। और मैं बात करता हूं किसकी, इसकी बात करता हूं कि ये अगर इसकी बात करता हूं, यहां पर इसकी बात करता हूं, तो यहां पर एरिया वेक्टर ऊपर वाली सरफेस पे, कर्व सरफेस पे, यहां पर नीचे इस तरफ से बनाया जाएगा। तो आप देखोगे कि यहां पर एरिया वेक्टर ऐसा है और यहां पर ऐसा है। तो कर्व्ड सरफेस पे अब अब कर्व्ड सरफेस पे जो हमारे पास ई डॉट डी ए आने वाला है वो जीरो होने वाला है, क्योंकि वहां पर एंगल जो है उनके बीच में 90 डिग्री का हो जाएगा। तो कर्व्ड सरफेस वाला कोई काम नहीं बचेगा मेरे पास। इसको मैं लिखूंगा E D A cos, E D A cos 90, cos 90 कितना होता है, जीरो के बराबर होता है, तो ये जीरो हो जाएगा। सिर्फ ये जो सरफेस है, सिर्फ ये जो फ्लैट सरफेसेस हैं, इन फ्लैट सरफेसेस की वजह से ही Electric Field आने वाली है, और वो कितनी होने वाली है आप देखोगे इसकी वजह से कितना आएगा। हमारे पास फॉर्मूला क्या है, E dot D A is equals to Q N by epsilon naught by Gauss law, ठीक है। ये गॉसियन सरफेस हमने बना ली है, यहां देखेंगे आप ई तो हमें बाहर निकाल लेना है, डीए, डीए कितना होगा आप देखोगे इसका एरिया, इस पूरे का एरिया कितना बड़ा कितना होगा पाई आर स्क्वायर। अगर मैं इसका रेडियस आर मान लेता हूं, अगर मैं इसका रेडियस आर मान लेता हूं तो पाई आर स्क्वायर, और इसको भी आर मान लेता हूं तो इसका भी एरिया, इसका इसका एरिया पाई आर स्क्वायर, इसका पाई आर स्क्वायर, दोनों का मिला के two pi r square total area मिल जाएगा। ठीक है, यहां से मुझे इंटीग्रेशन का साइन हटा देना चाहिए। तो ई डॉट डी ए यानी कि E into two pi r square equals to Q in enclose charge, enclose charge कितना होगा सिग्मा इंटू ए, यहां पर इंटू सिग्मा इंटू ए, और एरिया कितना है पाई आर स्क्वायर, एरिया कितना है pi r square upon epsilon naught. ये पाई आर स्क्वायर से पाई आर स्क्वायर कट जाएगा, हमारे पास ई का जो वैल्यू आएगा वो sigma by two epsilon naught आ जाएगा। शीट की वजह से जो Electric Field होती है वो सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट के बराबर होती है, सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट के बराबर होती है। आपके सिलेबस में एनसीईआरटी में जो शेल्स हैं, जो स्फेरिकल शेल है या स्फेरिकल चार्ज डेंसिटी है, उसकी वजह से भी दे रखा है कि Electric Field निकालना आपसे पूछा जाता है, लेकिन इस बार हटा दिया गया है तो उसको मैं कवर नहीं कर रहा हूं। ठीक है, चार्जेस में नहीं छोड़ सकता तो ऑब्वियसली चार्ज छोड़ देता तो मैं क्या पढ़ाता आपको, कुछ बचता ही नहीं फिर पढ़ाने को ना, तो ये बेकार का सेशन ही बेकार हो जाता ना, कुछ होता ही नहीं तो क्या पढ़ाते, मैं तो चार्ज ओमिट करके बीप बीप करके थोड़ी ना पढ़ा सकते थे उसको। ठीक है, तो ये चीज मैं ओमिट कर रहा हूं, बाकी हम आगे चलते हैं, हम चर्चा करते हैं अब डाइपोल की। एक लास्ट हमारे पास आज के सेशन के लिए टॉपिक बचा है डाइपोल। डाइपोल के बारे में हम बात कर लेते हैं कि डाइपोल क्या होता है और डाइपोल जब Electric Field में रखा जाता है डाइपोल को तो उसके साथ क्या दुर्घटनाएं घटती हैं, तो उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो डाइपोल क्या होता है भाई? डाइपोल कुछ नहीं है, डाइपोल अगर हम बहुत कम डिस्टेंस पर, बहुत कम डिस्टेंस पर दो चार्जेस को रख दें, पॉजिटिव चार्ज ले लें और नेगेटिव चार्ज ले लें, इनका मैग्नीट्यूड बराबर लें और इनका दूरी हम ले लें टू ए, इनके बीच की दूरी को हम ले लें टू ए, तो ऐसे दो चार्जेस जो होंगे जो कि इनका मैग्नीट्यूड बराबर हो और साइन अलग अलग हो और इनको बहुत कम दूरी पर रख दें, इसको हम टू ए बोल दें, तो ये एक डाइपोल की तरह एक्ट करेंगे, इसको हम बोलते हैं डाइपोल। किसकी तरह एक्ट करेंगे ये? डाइपोल। ये जो दूरी होती है ये एंगस्ट्रॉन्ग्स में होती है, एंगस्ट्रॉन्ग्स के ऑर्डर की होती है। ठीक है, जैसे कि बॉन्ड लेंथ, ठीक है, आपके पास जो बॉन्ड होते हैं वो एंगस्ट्रॉन्ग की लेंथ में होते हैं, एंगस्ट्रॉन्ग की लेंथ में बनते हैं, तो उस बॉन्ड लेंथ को हम एक डाइपोल की तरह, एचसीएल का जो हमारे पास एग्जाम्पल लेते हैं हम, अगर एचसीएल होता है हमारे पास तो एचसीएल में जो बॉन्डिंग होती है वो उसके हम बोल सकते हैं कि एस, एस प्लस और सीएल माइनस एक डाइपोल बना रहे हैं, एच प्लस और सीएल माइनस एक डाइपोल बना रहे हैं, तो वो इस प्रकार से होता है। ठीक है, चार्ज इनके ऊपर बराबर होता है, दूरी इनकी ये होती है। अब डाइपोल क्या होता है? डाइपोल ये, ये हमने डिफाइन किया, डाइपोल ये होता है, हमने इसको बनाने के लिए, इसको समझने के लिए एक क्वांटिटी डिफाइन कर रही रखी है जिसको हम डाइपोल मोमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Dipole moment. और ये डाइपोल मोमेंट क्या होता है, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं पी से। किससे रिप्रेजेंट करते हैं? पी से। ये एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। क्या होती है? Vector quantity.
ये एक वेक्टर क्वांटिटी होती है जिसको मैं क्या बोलता हूं, जिसको बोलता हूं, जिसको मैं डिफाइन कैसे करता हूं, इसका charge into distance, charge into इसका डिस्टेंस, ठीक है, इनके बीच की दूरी। तो ये कितना हो जाएगा, इसको हम बोल सकते हैं टू क्यू ए के बराबर, टू क्यू ए के बराबर ये हो जाता है। कितना होता है डाइपोल का डाइपोल मोमेंट। चलो हम Electric Field देखते हैं डाइपोल की वजह से कैसे Electric Field हम निकाल सकते हैं, क्या होती है। डाइपोल मोमेंट हमने डिफाइन किया है टू क्यू इंटू ए, ठीक है, एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, डायरेक्शन पॉजिटिव टू नेगेटिव होता है, ये चीज़ मैंने आपको बता दी है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, Electric Field देखते हैं हम डाइपोल की वजह से, electric field due to an dipole. Topic आप लिख सकते हो electric field due to a dipole. ये देखिए भाई, ये पॉजिटिव चार्ज है और ये नेगेटिव चार्ज हमने लिया है, इनके बीच में डिस्टेंस हमने लिया है कितना, इनके बीच में डिस्टेंस हमने लिया है टू ए, ठीक है। तो ये डिस्टेंस जो होगा ये ए होगा, बिल्कुल इनके सेंटर में एक लाइन खींच दी है मैंने, और ये डिस्टेंस होगा ये भी ए होगा। मैं इनके एक्सिस पर, इस डाइपोल की एक्सिस पर कोई पॉइंट ले लेता हूं, इस पॉइंट पर पता करना चाहता हूं कि कितनी Electric Field आने वाली है, ठीक है। और मैं मानता हूं कि ये जो डिस्टेंस है ये आर डिस्टेंस है फ्रॉम दिस सेंट्रल लाइन, ठीक है, इनके जो बीच का जो पॉइंट है इससे आर डिस्टेंस पर है। अब ये दोनों चार्ज क्यू लिए हैं मैंने, ये क्यू है और ये भी क्यू है, ठीक है। अच्छा, इस डिस्टेंस की बात करता हूं तो this distance would be R minus A, ठीक है, इसको हम देख सकते हैं आर माइनस ए डिस्टेंस होगा, ये पूरा आर है, इसमें से ए हटा दिया तो आर माइनस ए बचा। अगर इस डिस्टेंस की बात करता हूं, पी पॉइंट से ये डिस्टेंस कितना होगा, तो आप देख सकते हो कि दिस इज आर, ये पूरा आर है, ये ए है, तो इसको मिला के कितना आएगा आर प्लस ए, ठीक है। ये डिस्टेंस मुझे पता चल गए, काम आएंगे मेरे, इसलिए मैंने यहाँ पर लिख लिए। तो पहले पॉजिटिव चार्ज की वजह से अगर Electric Field देखता हूं मैं, तो पॉजिटिव चार्ज की वजह से Electric Field जो आएगी वो कुछ इस तरफ आएगी, ठीक है, क्योंकि ये दूर है तो Electric Field का जो वैल्यू होगा, चलो देख लेते हैं, वैल्यू देख लेते हैं आ, कितना आने वाला है, K Q upon R plus A का स्क्वायर, ठीक है। अच्छा, और इसकी वजह से Electric Field आएगी वो कुछ इस तरह आएगी, और इसका जो वैल्यू होगा वो K Q by R minus A का स्क्वायर आ जाएगी, ठीक है, आर माइनस ए का स्क्वायर ये वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। तो हम ई नेट की अगर बात करते हैं कि इसके अंदर नेट Electric Field यहां पर कितनी आने वाली है, वो हो जाएगी हमारे पास K Q upon R plus A square minus K Q upon R minus A square, ठीक है। दोनों की वजह से Electric Field ली हमने, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में इसलिए माइनस आ जाएगा। आप के क्यू को यहां से कॉमन ले लें, तो के क्यू को कॉमन लेने के बाद क्या बचेगा देखेंगे, तो R minus A square minus R plus A square upon R square minus A square to the power square, ठीक है। ये हमारे पास यहाँ बचेगा। तो कितना बचेगा देखेंगे तो के क्यू ऊपर आप देखें इसको काटा पीटे बचाएंगे, R square plus A square minus two R A, R square plus A square minus two R A minus R square minus A square plus two R A, ठीक है, upon R square minus A square to the power square, ठीक है। ये हमारे पास मिलेगा, ये R square A square R square square यहाँ से कटेगा और हमारे पास यहाँ क्या मिलेगा, यहाँ पर माइनस था, माइनस, और यहाँ पर भी माइनस आएगा तो ये माइनस होगा, प्लस नहीं होगा, ठीक है। ये आर स्क्वायर, कुछ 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 मैंने गलत किया है क्या, R square plus A square minus R square, हाँ ठीक तो है। तो क्या आ जाएगा ऊपर, K Q into four R A upon R square minus A square to the power square, ठीक है। अब आप जानते हैं कि जो आर जो है ये आर से बहुत, ए से बहुत बड़ा है, इसकी वैल्यू जो है वो ए से बहुत बड़ी है, ठीक है। ये वैल्यू अगर बहुत बड़ी हो तो हम इसको इग्नोर कर सकते हैं ए के रिस्पेक्ट में, यहाँ पर ए को हम हटा सकते हैं, तो हमारे पास फॉर्मूला क्या बन जाएगा, K Q into four R A upon R to the power four, ठीक है। ये एक यहाँ से कटेगा तो ये आर क्यूब बन जाएगा, कितना बचेगा, K Q upon R cube, ठीक है, इंटू फोर ए, ठीक है। थोड़ा सा अरेंज करके इसको हम लिखेंगे तो two K into two Q A upon R cube, ये हमारे पास आ जाएगा। यहां से मैं देखेंगे कि क्यू टू क्यू ए किसके बराबर होता है, पी के बराबर होता है, तो ये two Q P K P upon R cube के हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा। तो एक्सियल पॉइंट पर, एक्सियल पॉइंट, एक्सियल पॉइंट मतलब डाइपोल के एक्सिस पे, एक्सियल पॉइंट पर जो Electric Field होता है डाइपोल का वो two K P by R cube के बराबर होता है, टू के पी बटे आर क्यूब के बराबर होता है, ठीक है। ई का वैल्यू जो होता है वो two K P by R cube के बराबर आता है। चलिए अच्छी बात है, आता है तो। एक और पॉइंट हमारे पास आता है, इसको हम बोलते हैं इक्वेटोरियल पॉइंट। अब ये इक्वेटोरियल पॉइंट क्या होता है इसको भी हम देख लेते हैं। इक्वेटोरियल पॉइंट क्या होता है, आप देखोगे कि इस तरह से अगर मैंने डाइपोल को यहाँ पर रखा है और ये माइनस है ये प्लस है, ठीक है। एक पॉइंट मैं ले लेता हूँ इनके बीच में से, यहाँ पर ए डिस्टेंस ये ले लेता हूँ और ए डिस्टेंस ये ले लेता हूँ। यहाँ पर देखूँ इसकी वजह से जो Electric Field आने वाली है इस पॉइंट पी पर, ठीक है, इक्वेटोरियल पॉइंट इसको हम कहते हैं, जो कि परपेंडिकुलर होता है इस लाइन के। तो आप देखोगे यहाँ से जो Electric Field आएगी वो कुछ इस तरफ आएगी और इसकी जो Electric Field आएगी वो इस तरफ आएगी, ठीक है। ये रिपेल वाली Electric Field है, ये अट्रैक्ट वाली Electric Field है, ठीक है। वैल्यू इन दोनों का देखोगे आप बराबर आएगा, क्योंकि डिस्टेंस आप देखोगे तो कितना आ जाएगा। अगर मैं इसको मान लेता हूँ ए है और इसको मान लेता हूँ कि ये कितना है, इसको मान लेता हूँ कितना मानूँ भाई, इसको मैं इसको मान लेता हूँ आर, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, इसको आर मान लेते हैं, this is R and this is R, ठीक है। इसको मैंने आर मान लिया, तो ये K P by R Q square आएगा, ये ये K Q by R square आएगा, के क्यू है और ये भी क्यू है, तो ये K Q by R square आएगा, ये भी K Q by R square ही आने वाला है, ठीक है। अगर ऐसा हो रहा है तो हम क्या लिखेंगे भाई, हम लिखेंगे इसका जो नेट Electric Field आएगा वो कुछ इस तरफ आएगा, ई कॉस थीटा, इसका भी कॉस थीटा और इसका भी cos theta, two E cos theta जो होगा वो Electric Field आएगा। E sine theta, E sine theta वाले कंपोनेंट आपस में एक दूसरे को हटा देंगे, ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, ठीक है। थीटा हमने इस प्रकार से डिफाइन कर लिया है, तो इसको हम निकालने की कोशिश करते हैं। अब टू ई कॉस थीटा का वैल्यू अगर मुझे मिल जाए तो ई नेट मुझे मिल जाएगा, ई नेट मुझे मिल जाएगा, जहां पे ई का value K Q by R square के बराबर है, जहां पर ई का value K Q by R square के बराबर है, ठीक है। तो ई नेट जो होगा वो किसके बराबर होगा, टू ई कॉस थीटा। ये वैल्यू रखना स्टार्ट करते हैं हम, टू इंटू ई, ई का वैल्यू क्या है, K Q by R square, ये आर क्या है, ये दूरी है। कॉस थीटा, कॉस थीटा का वैल्यू हम क्या रखेंगे, कॉस थीटा का आप देखो इस ट्रायंगल के अंदर, तो दिस इज ए, दिस, इसको मैं एक्स मान लेता हूं, तो cos theta will be equals to A by R, cos theta will be equals to A by R, A by R, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, two K Q A by R cube, ठीक है। ये टू क्यू और ए मिला के क्या मिल जाएगा, K P by R cube, K P by R cube ये हमारे पास मिल जाएगा। तो ये हमारे पास फॉर्मूला आ गया किसका, ई नेट का, एक्सियल इक्वेटोरियल पॉइंट पे ई नेट कुछ इस तरह से निकाला जा सकता है, ठीक है। ई नेट पर जो पॉइंट जो वैल्यू आएगा वो K P by R cube के बराबर आ जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये हमने देखा भाई। अच्छा, मैं डायरेक्शन क्या होगा इसका, डाइपोल जो होगा वो डाइपोल नेगेटिव टू पॉजिटिव हम लेंगे, नेगेटिव पॉजिटिव डाइपोल आएगा तो डाइपोल के अपोजिट में आएगा, तो ये minus K P by R cube हो जाएगा, minus K P by R cube. ये आप यहाँ पे इसको वेक्टोरियल फॉर्म में लिख सकते हो, वेक्टर फॉर्म में आप इसको इस प्रकार से लिख सकते हो, ठीक है। तो हमें ये पता चलती है कि अगर एक्सियल पॉइंट और इक्वेटोरियल पॉइंट हो तो उन पर ये ये वैल्यूज आती हैं Electric Field की। अच्छा, अब अगर डाइपोल को अगर किसी एक्सटर्नल फील्ड में रख दिया जाए तो क्या होगा, डाइपोल के साथ क्या दुर्घटना घटेगी, dipole in an external field. तो एक्सटर्नल फील्ड में क्या होगा देखें तो जरा, ये आपके पास है ऐसे एक्सटर्नल फील्ड, ठीक है, और मैंने एक डाइपोल को यहां पर रख दिया है, this is positive and this is negative, this is positive and this is negative, ठीक है। तो ये मेरे पास डाइपोल है, तो इस प्रकार से मैंने डाइपोल को रख रखा है। इनके बीच में एंगल जो है वो देखो ये है थीटा, क्या है एंगल, थीटा। आप इसकी बात करते हो तो इसके ऊपर कुछ फोर्स लगेगा, हम इसको थोड़ा सा उल्टा कर लें, यहाँ पर नेगेटिव रखते हैं, यहाँ पर पॉजिटिव रख दें, ठीक है। आप इसकी बात करते हो तो यहाँ पर फोर्स लगेगा कुछ क्यू ई, किसी फोर्स किसी फील्ड में अगर क्यू चार्ज को रखते हो तो उसके ऊपर फोर्स क्या लगता है, Q E charge, Q E force लगता है, और इसके ऊपर क्या लगेगा, इस तरफ लगेगा क्यू ई, तो दोनों के ऊपर कुछ फोर्स लग रहा है क्यू ई, क्यू ई इन दोनों के ऊपर फोर्स लग रहा है। इस एंगल की बात करता हूँ तो दिस वुड बी थीटा, और इस एंगल की बात करता हूँ तो this would also be theta, ये दोनों एंगल थीटा थीटा के बराबर होंगे, ठीक है। अच्छा, इस क्यू के अगर मैं दो क्यू ई के दो कंपोनेंट करना चाहता हूं तो इस तरफ क्या आएगा, क्यू ई कॉस थीटा, और इधर क्या आएगा, क्यू ई साइन थीटा।
ठीक है, वहीं मैं इसके भी कंपोनेंट करूं तो ये क्या होगा, क्यू ई साइन थीटा, और ये होगा क्यू ई कॉस थीटा। ये मेरे पास कंपोनेंट है। अच्छा, अगर मैं आपसे जानना चाहूं कि क्यू ई साइन थीटा क्या इसको घुमा सकता है, तो आप बोलोगे हाँ बिल्कुल घुमा सकता है, इसको घुमाएगा और ये इसको उधर घुमाएगा। क्यू ई कॉस थीटा क्या इसको घुमा सकता है? नहीं, क्यू ई कॉस थीटा इसको हम नहीं कह सकते घुमा सकता है। तो मैं अगर इसके सेंटर ऑफ मास के अबाउट, सेंटर ऑफ मास के अबाउट मान लीजिए ये डिस्टेंस ए है, ये डिस्टेंस ए है, तो अगर इसके सेंटर ऑफ मास के अबाउट मैं अगर लिखना चाहता हूँ कितना टॉर्क होगा, तो आप लिखोगे torque about centre of mass कितना होगा, Q E sine theta into distance from centre of mass, perpendicular force into distance from centre of mass plus इस वाले का लिखें इस वाले पर, तो Q E sine theta into A, तो टॉर्क कितना हो जाएगा देखेंगे तो two Q E, two Q E sine theta into A. अब ये टू क्यू और ए मिलाकर क्या बन जाएगा हमारे पास, ये मिल जाएगा पी, तो ये क्या आ जाएगा पी ई साइन थीटा। तो torque on electric dipole in an external field is equals to P cross E, P cross E के बराबर ये फोर्स इसका आ जाएगा। टॉर्क जो होगा वो पी क्रॉस ई के बराबर आ जाएगा। तो अगर किसी डाइपोल को किसी Electric Field में रख दिया जाए, एक्सटर्नल फील्ड में रख दिया जाए, तो उस एक्सटर्नल फील्ड में उसके ऊपर टॉर्क लगेगा वो पी क्रॉस ई के बराबर होगा। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, ये आपको याद होना चाहिए। ठीक है, तो ये हमने चर्चा करी डाइपोल को एक्सटर्नल फील्ड में रखने के बाद कितना उसके ऊपर टॉर्क लग रहा है। ठीक है, चलिए, तो ये बात हुई भाई, है ना। आज हमने, आज की क्लास में हमने क्या क्या कवर कर लिया, आज की क्लास में हमने कवर कर लिया है electric charges and electric field वाले जितने भी टॉपिक आपको पढ़ने हैं एनसीईआरटी में जितने भी दिए हैं वो सारे टॉपिक मैंने आपको कवर करा दिए हैं। ऐसे ही वीडियोस लेकर, ऐसे ही वन शॉट वीडियोस लेकर मैं आपके लिए आने वाला हूं जब तक कि आपके एग्जाम नहीं हो रहे हैं। ठीक है, पूरा हम कवर करेंगे, पूरा, पूरा हम सिलेबस कवर करने वाले हैं। ठीक है, आज यहीं खत्म करते हैं। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है, रेड बटन दबाओ, अभी सब्सक्राइब करो, लाइक करो इस वीडियो को, शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ। ठीक है, तो हम अभी आज यहीं खत्म कर रहे हैं। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.